Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है आज के क्लास में और आज हम क्लास टेंथ का physics स्टार्ट करेंगे। क्लास टेंथ के physics में ये हमारा पहला चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर का लेक्चर नंबर फर्स्ट, जिसमें हमको पढ़ना है लाइट, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। देखिए क्लास टेंथ का physics का जो पोर्शन है उसका फर्स्ट चैप्टर है लाइट, जिसको हमको दो पार्ट में पढ़ना है, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। तो पहले वाले पार्ट में आज हम लेक्चर नंबर फर्स्ट में कंप्लीट करेंगे इसके रिफ्लेक्शन वाले पार्ट को, और फिर लेक्चर नंबर टू में हम कंप्लीट करेंगे इसके रिफ्रैक्शन वाले पार्ट को। तो यहाँ से आपका physics स्टार्ट होता है और कंटिन्यूअस फिर हम आपको क्लास प्रोवाइड कराएंगे सिलेबस के अकॉर्डिंग। ओके, तो चलिए रेडी हो जाइए और सबसे पहले हम डिस्कस करें लाइट के नेचर पर। तो सबसे पहले हम देखें कि लाइट होता क्या है। हमको इस चैप्टर पर रिफ्लेक्शन पढ़ना है, ओनली रिफ्लेक्शन। तो पहले हम डिस्कस करें कि भाई एक्चुअल में लाइट होता क्या है, what is light. तो लाइट क्या होता है इसको हम आपको बिल्कुल जीरो लेवल के बेसिक से आपको डिस्कशन करना स्टार्ट करते हैं। हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है कि भाई लाइट एक्चुअल में होता क्या है। तो actually light is the form of energy. Light क्या है, एनर्जी का एक फॉर्म है। हमारा पूरा जो यूनिवर्स है, हमारी जो पूरी गैलेक्सी है, वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनर्जी का कॉम्बिनेशन है और उसी में से एक एनर्जी लाइट भी है। तो लाइट एनर्जी के बारे में हम डिस्कस करें हायर क्लास में आप और लाइट के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ोगे। तो यहाँ पर आप देखो, light is an electromagnetic waves. Electromagnetic waves क्या होते हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक वेव के सुपर इम्पोजिशन से बनता है। आप ट्वेल्थ क्लास में इसको डिटेल में पढ़ोगे। तो लाइट का जो बिहेवियर है वो जस्ट लाइक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होता है। इसको हम शॉर्ट फॉर्म में ई एम डब्ल्यू कहते हैं, electromagnetic waves, which processes energy and produce sensation of vision और ऑब्जेक्ट। That means light एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में होता है जो एनर्जी का एक पार्ट है, और वो किसी भी विजन के लिए या किसी भी ऑब्जेक्ट के लिए सेंसेशन, मतलब उसको देखने के लिए हमको एबल करता है। उसके लिए हमको वो मतलब कहना चाहिए सिस्टम प्रोवाइड करता है हमको कि हम किसी ऑब्जेक्ट को इसके हेल्प से देख सकते हैं। बिना लाइट के हम किसी ऑब्जेक्ट को सेंस नहीं कर सकते, उसको हम देख नहीं सकते। आई तो सिर्फ देखने का काम करता है, लेकिन उसको दिखाता कौन है, लाइट है। तो light actually light is the form of energy. अब लाइट के जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बिहेवियर्स है, जब लाइट को डीप स्टडी किया, लाइट के बारे में जब स्टडी किया गया तो क्या पाया गया। मैं स्टार्टिंग में आपको लाइट के नेचर को, लाइट के थोड़ा सा बैकग्राउंड को, उसका हिस्ट्री को आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। एक्चुअली क्या है, जब कोई भी चैप्टर आप स्टार्ट करते हो तो बिल्कुल जीरो लेवल के बेसिक से आपको नॉलेज होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर देखो ये जो लाइट है उसका नेचर क्या होता है, नेचर ऑफ लाइट पर हम डिस्कस करते हैं कि लाइट का नेचर क्या होता है, किस तरह का बिहेवियर वो शो करता है, ये हमको समझना है। तो लाइट का जो बिहेवियर होता है, लाइट का जो नेचर होता है, टू टाइप्स का होता है। एक होता है corpuscular theory and second is wave theory. देखो मैं बिल्कुल उसको इनिशियल कंडीशन से क्लासीफाई करके आपको समझा रहा हूँ ताकि आप जब हायर क्लास में जाओ तो आपका बेस क्लियर रहे, लाइट का आपको बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स पता रहे कि भाई लाइट के बारे में कितने उसके नेचर होते हैं, किस किस तरह से लाइट को पढ़ाया जाता है। हालांकि ये जो थ्योरी मैं पढ़ा रहा हूँ आपके टेंथ क्लास का नहीं है, लेकिन उसका मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बता रहा हूँ। तो कार्पस्कुलर थ्योरी क्या होता है, एक्चुअल में कार्पसल्स मतलब होता है स्मॉल पार्टिकल्स। कार्पसल्स मतलब होता है स्मॉल पार्टिकल को हम कार्पसल्स कहते हैं। को कार्पस्कुलर थ्योरी जो होता है जिसको न्यूटन ने दिया, इस थ्योरी को न्यूटन ने दिया। और न्यूटन ने बताया कि लाइट क्या होता है, ये छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है। इसके लिए उन्होंने बहुत से कॉन्सेप्ट दिए कि लाइट एक्चुअल में एनर्जी पार्टिकल है जो छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है, इसीलिए हम इसको कार्पस्कुलर थ्योरी बोलते हैं। ये उन्होंने बताया कि लाइट क्या है, पार्टिकल्स हैं, स्मॉल पार्टिकल्स। फिर उन्होंने बताया कि ये जो स्मॉल पार्टिकल्स हैं वो क्या होते हैं, स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करते हैं। इनका जो मेन बिहेवियर था लाइट का, लाइट के ट्रेवलिंग का जो पाथ है वो स्ट्रेट लाइन है। बोला कि लाइट का जो पाथ है, the path of travelling of light is straight line. मतलब न्यूटन का कार्पस्कुलर थ्योरी बोलता है कि लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, और इसके इस बिहेवियर के कारण हम इसमें रिफ्लेक्शन जो हम पढ़ने वाले हैं, reflection, refraction and dispersion. Dispersion means distribution of seven colour of light, ये सब बिहेवियर शो करता है। मतलब न्यूटन ने जब इसका स्टडी किया तो बताया कि भाई लाइट छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बना होता है, ये उन्होंने बताया। बोला कि लाइट का जो पाथ है वो स्ट्रेट लाइन में होता है, ये उन्होंने बताया। फिर उन्होंने बताया कि लाइट में रिफ्लेक्शन होता है, लाइट में रिफ्रैक्शन होता है और लाइट में डिस्पर्सन होता है, that means light में सेवन कलर होते हैं। और इसका स्पीड भी उन्होंने बताया। स्पीड तो किसी और साइंटिस्ट ने, फिजो और फोको नाम के साइंटिस्ट ने उसको कैलकुलेट किया, बट न्यूटन ने माना कि लाइट का जो स्पीड है c equal to three into ten to the power eight metre per second होता है। ये सब लाइट का कार्पस, कार्पस्कुलर थ्योरी के बिहेवियर हैं, जो मैंने आपको थोड़ा डिस्कस किया कि कार्पस्कुलर थ्योरी में ये माना गया। लेकिन आगे चल के एक साइंटिस्ट हुए जिनका नाम है हाइगन। हाइगन, हाइगन नाम के साइंटिस्ट ने क्या किया, इन्होंने बोला कि लाइट का जो पाथ है, लाइट, लाइट का जो पाथ है वो स्ट्रेट लाइन ना होके वेव पाथ, वेव पाथ होता है। मतलब लाइट का जो प्रोपोगेशन का जो तरीका है वो एक्चुअल में इस तरह से होता है, ये उन्होंने बोला। तो यहाँ पर देखो एक, एक डिस्प्यूटेड कॉन्सेप्ट आ गया कि हम हाइगन के वेव थ्योरी के पहले ये मानते थे कि लाइट का पाथ स्ट्रेट लाइन में होता है, लेकिन हाइगन ने बताया कि भाई लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता ही नहीं है, लाइट का तो जो ट्रेवलिंग का पाथ है वह वेव के फॉर्म में होता है। इस तरह से दो कॉन्सेप्ट आ गए और ये दो कॉन्सेप्ट पर आगे चल के बहुत रिसर्च हुआ, बहुत डिस्कस हुआ। आप हायर क्लास में पढ़ोगे कि आगे चल के फिर इसका डुअल नेचर का स्टडी किया गया, फिर डी ब्रोगली ने, मैक्स प्लांक ने, बहुत से वैज्ञानिकों ने लाइट के स्टडी किया और इसके दोनों बिहेवियर को स्वीकार किया गया। वो आप बाद में हायर क्लास में समझोगे। तो इस तरह से मैंने आपको टेंथ क्लास के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग आपको बता दिया कि लाइट में कार्पस्कुलर थ्योरी क्या होता है और वेव थ्योरी क्या होता है। अभी आपको इस क्लास में इसके इस थ्योरी के अकॉर्डिंग ये थ्री फेनोमेना पढ़ने हैं, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन एंड डिस्पर्सन भी थोड़ा सा अपने को पढ़ना है, कलरफुल ऑफ वर्ल्ड करके। तो ये हमारा जो चैप्टर है, अब हम स्टार्ट करते हैं, अपने मेन टॉपिक पर आते हैं, लाइट रिफ्लेक्शन। माने हमारा जो चैप्टर है वह रिफ्लेक्शन पर बेस्ड है, रिफ्लेक्शन पर बेस्ड हमारा टॉपिक है। ओके, चलिए तो हम स्टार्ट करें। रिफ्लेक्शन क्या है? Reflection of light. What is reflection of light? तो लाइट का रिफ्लेक्शन होता क्या है? एक्चुअल में लाइट का किसी ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट होना और इंसिडेंट होने के बाद सेम मीडियम में बैक हो जाना, बाउंसिंग बैक, बाउंस होना मतलब उछलना उससे और वापस हो जाना सेम मीडियम में, वो क्या कहलाता है? रिफ्लेक्शन कहलाता है। That means bouncing back of light is reflection. Short word में अपन शॉर्ट फॉर्म में कहें तो bouncing back of the light is reflection. ये इसका डेफिनेशन हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। देखो वो मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर दूं, ध्यान से सुनो। The phenomena, the phenomena of bouncing back of light in the same medium, same medium, जिस मीडियम से वो आया था उसी मीडियम, मीडियम में उसका बाउंस हो जाना, बैक हो जाना, ठीक है, on striking the surface of any object is called reflection of light. देखो मैंने यहाँ पर अपने स्लाइड में सबका टू द पॉइंट डेफिनेशन लिखा हुआ है। ऐसे डेफिनेशन आपको नोट्स में बनाना है और ऐसे ही आपको एग्जाम में लिखना है। वैसे हमारा नोट्स हमारे application origin the learners hub पर अवेलेबल है, तो आप जितना भी मैं पढ़ा रहा हूँ उसके नोट्स हमारे एप्लीकेशन से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री में वहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं। तो नोट्स अवेलेबल है और हमारे एप्लीकेशन का नाम है origin the learners hub, जो वीडियो के नीचे भी आपको देखने को मिलेगा, उसका लिंक वहाँ से आप डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिलेगा, वहाँ से आप उसको पा जाओगे। तो ये है रिफ्लेक्शन का डेफिनेशन। अब यहाँ पर देखें रिफ्लेक्शन एक्चुअल में किसी ऑब्जेक्ट से होता कैसे है। एक्चुअल में आप किसी भी ऑब्जेक्ट को जो देख पा रहे हो वो रिफ्लेक्शन के कारण है। यदि ऑब्जेक्ट रिफ्लेक्ट ना करे लाइट को तो हम किसी ऑब्जेक्ट को देख ही नहीं पाएंगे, उसका सेंसेशन होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि हम किसी भी ऑब्जेक्ट को सिर्फ इसलिए देख पा रहे हैं क्योंकि हम उससे रिफ्लेक्ट हुए लाइट को देख रहे हैं। देखो किस तरह से होता है, मैं एक फिगर बना के आपको समझाता हूँ। आप इमेजिन करो, यहाँ पर मैं एक पार्ट इमेजिन कर लेता हूँ, कोई भी एक पार्ट सपोज, अ, फिगर से ज़्यादा समझ में आता है हमको, हम एक पार्ट बना लेते हैं। सपोज इस तरह से एक पार्ट है और इसमें हमने क्या बना दिया, ये सपोज ये हमने ये कुछ ट्री बना दिया। सपोज ये एक पेड़ है, इमेजिन करो कि इस गमले में एक पार्ट में एक कोई भी फ्लावर पार्ट है, उसमें फ्लावर रखा हुआ है, ठीक है। अब इसको हम देख रहे हैं, इसको हम देख पा रहे हैं, क्यों देख पा रहे हैं? देखो इसका देखने का, इसका विजन का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है। एक्चुअल में लाइट रेज इसमें इंसिडेंट हो रहे हैं। ये जो लाइट रेज हैं ये पूरे ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट हो रहे हैं और यहाँ से इंसिडेंट होने के बाद ये रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, इस तरह से रिफ्लेक्ट हो रहे हैं और रिफ्लेक्ट होने के बाद ये हमारे आई पर आ रहे हैं। इस तरह से रिफ्लेक्ट होने के बाद ये हमारे आई पर आते हैं और जिसके कारण हम क्या होता है इसको देख पाते हैं। सपोज ये आई है, तो ये जो लाइट है इस लाइट रेज का किसी ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट होना और ऑब्जेक्ट से इंसिडेंट होने के बाद रिफ्लेक्ट होना और आई पर इसका इस तरह से जाना किसी ऑब्जेक्ट को देखना पॉसिबल कर पाता है। That means आप अपने सराउंडिंग में जो भी ऑब्जेक्ट देख रहे हो वो इस कारण देख पा रहे हो क्योंकि लाइट, चाहे लाइट का कोई भी सोर्स हो, चाहे वो सनलाइट हो या किसी बल्ब से निकला हुआ कोई भी लाइट हो, वह लाइट उस ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट हो रहा है और इस ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट होने के बाद वह उस लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है, बाउंसिंग बैक कर रहा है और उसके बाद वो हमारे आई पर आ रहा है और आई पर फिर हमारे रेटिना के थ्रू हम उसको देख पा रहे हैं। इस प्रकार से आप इमेजिन करो कि यदि कोई भी ऑब्जेक्ट लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता, बाउंसिंग बैक नहीं करता, तो हम उसको नहीं देख पाते। लाइक एयर, एयर को हम नहीं देख पाते। जो हमारे पास एयर का प्रेजेंस होता है हम उस एयर के प्रेजेंस को नहीं देख पाते। क्यों नहीं देख पाते? क्योंकि लाइट रेस को एयर रिफ्लेक्ट नहीं करता, वो हंड्रेड परसेंट उसको रिफ्लेक्ट करता है, अपने अंदर से होके जाने देता है। इस कारण से हम एयर को नहीं देख पाते और किसी ऑब्जेक्ट को हम देख पाते हैं। तो ये किस कारण से आप इस डिफरेंस को समझ रहे होंगे कि एयर हमको दिखाई नहीं देता, जबकि एयर हमारे सराउंडिंग में हमारे आसपास प्रेजेंट होता है, बट हम उसको नहीं देख पाते क्योंकि एयर लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता।
इस तरह से आप समझ सकते हैं कि रिफ्लेक्शन इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। Without reflection we can't imagine the vision of any object. हम बिना रिफ्लेक्शन के किसी भी ऑब्जेक्ट का विजन उसको देखना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, उसको हम देख ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो इस तरह से रिफ्लेक्शन होता है। अब यहाँ पर हम देखें कि रिफ्लेक्शन के टाइप्स होते हैं। देखो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, सबसे पहले तो मैं रिफ्लेक्शन का लॉज पढ़ाने के पहले आपको ये समझा दूं टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन, उसके बाद मैं उसको रूल्स को समझाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हो उसके टाइप्स, जो रिफ्लेक्शन मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया वो कितने तरह का होता है। Types of reflection, and we have two types of reflection, regular reflection and irregular reflection. ये टू टाइप्स के रिफ्लेक्शन होते हैं, टू टाइप के रिफ्लेक्शन होते हैं, रेगुलर और इरेगुलर। तो ये क्या होता है देखो, सबसे पहले हम रेगुलर रिफ्लेक्शन को देखें। रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है कि सपोज अपने पास इस तरह से कोई सरफेस है, ये एक प्लेन सरफेस है, सपोज यहाँ पर कोई प्लेन सरफेस है और इस प्लेन सरफेस में हमने क्या किया, लाइट इंसिडेंट कराया। ये लाइट इंसिडेंट हम कर रहे हैं, ये पैरेलल लाइट बीम है, एक दूसरे से पैरेलल है और ये पैरेलल लाइट बीम क्या हो रहा है, इसमें इंसिडेंट हो रहा है इस तरह से। अब इस सरफेस से इंसिडेंट होने के बाद ये लाइट रेज क्या होता है, यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रहे हैं और ये रिफ्लेक्ट होके इस डायरेक्शन में चले गए, ये ऐसा। तो आप यहाँ पर देख रहे हो इस रिफ्लेक्शन में आपको एक खास बात दिखाई दे रहा है, वो ये कि ये लाइट रेज इस डायरेक्शन से इंसिडेंट होते हैं और इंसिडेंट होने के बाद ये सेम डायरेक्शन में पैरेलल रिफ्लेक्ट हो जाते हैं। इस तरह से ये जो सरफेस है वो सभी लाइट रेज को एक सर्टेन डायरेक्शन में, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट कर रहा है, इसलिए क्या कहलाता है, रेगुलर रिफ्लेक्शन कहलाता है। लेकिन यदि रिफ्लेक्शन क्या हो, इरेगुलर हो, तो इरेगुलर रिफ्लेक्शन में होता क्या है कि सपोज हमारा कोई सरफेस है वो इस तरह से अप एंड डाउन है या रफ सरफेस है। सपोज ये रफ सरफेस है और इस रफ सरफेस पर मैंने लाइट इंसिडेंट कराया, सपोज इसमें मैंने इस तरह से लाइट इंसिडेंट कराया, ये बहुत सा लाइट मैं यहाँ पर इसमें इंसिडेंट करा रहा हूँ, ये, ये सब लाइट रेस आप इंसिडेंट देख रहे हो। लेकिन रिफ्लेक्ट होने के बाद कोई इधर गया, नेचुरली कोई इधर चला जाएगा, कोई इधर चला जाएगा, कोई इधर चला जाएगा। तो आफ्टर रिफ्लेक्शन आप देख रहे हो ये इंसिडेंट तो पैरेलल हो रहे हैं। देखो हमने सभी लाइट को पैरेलल इंसिडेंट किया, आफ्टर रिफ्लेक्शन इसको इसकी तरह पैरेलल होना था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ये इधर चला गया और ये इधर चला गया, ये इधर चला गया और ये इधर चला गया। इस तरह से आप देखो, इसका मतलब क्या हुआ, लाइट रिफ्लेक्शन के बाद after reflection the, uh, direction of the light are different, different different direction में जब वो चला जाता है तब उसको हम क्या कहते हैं, इरेगुलर कहते हैं। तो जनरली होता क्या है, जो रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है वह प्लेन सरफेस से होता है और इरेगुलर रिफ्लेक्शन जो होता है वो कर्व सरफेस से या रफ सरफेस से होता है। तो जैसे रफ सरफेस हो तो रफ सरफेस से जो रिफ्लेक्शन होगा वो इरेगुलर होगा, लेकिन जो प्लेन सरफेस से होगा वो रेगुलर होता है। ये है टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन। इसके बाद हम डिस्कस करें जो मैं आपको बता रहा था पहले, laws of reflection. Laws of reflection को समझने से पहले हम आपको एक फिगर यहाँ पर बनाते हैं, फिर हम इस फिगर के हेल्प से आपको उसको शो करेंगे। सपोज ये कोई प्लेन सरफेस है, या इमेजिन करो ये मिरर है। अभी हम मिरर के बारे में आगे डिस्कस करेंगे कि ये सपोज एक मिरर है, मिरर के बारे में आगे डिस्कस करेंगे अपन। ये मिरर है और इस मिरर पर हमने क्या किया, एक लाइट इंसिडेंट किया। सपोज ये हमने एक लाइट इंसिडेंट किया। अब यहाँ पर इस पॉइंट पर हम एक नॉर्मल ड्रा करेंगे। नॉर्मल मतलब परपेंडिकुलर लाइन। ये हम एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रा करेंगे और यहाँ से फिर ये इस डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो गया। तो एक्चुअल में रिफ्लेक्शन का जो फेनोमेना है वो किस तरह से है, ये जो लाइट है ये इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे। ये जो डॉटेड लाइन देख रहे हो ये है नॉर्मल, नॉर्मल मतलब परपेंडिकुलर लाइन, और ये जो लाइट देख रहे हो वो है रिफ्लेक्टेड, ये रिफ्लेक्टेड रे है, ये रिफ्लेक्टेड रे है इस तरह से। और नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में जो एंगल बनता है, नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में जो एंगल बनता है उसको हम एंगल आई बोलते हैं, और नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में जो एंगल बनता है उसको हम आर बोलते हैं, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बोलते हैं। इस तरह से ये क्या है, रिफ्लेक्शन का फेनोमेना इस तरह से क्या होता है, कंप्लीट होता है। अब यहाँ पर हम देखें तो आई और आर में रिलेशन क्या होता है, इसके रूल्स को हम पढ़ें तो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है, पहले से बोर्ड में लिखा हुआ है angle I equal to angle R. तो यहाँ पर जो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन होता है, जो हमने यहाँ पर आपको बताया है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, तो रिफ्लेक्शन के टू रूल्स होते हैं, टू लॉज होते हैं। देखो ये टू रूल्स कौन कौन से हैं। First law, the incident ray, the reflected ray and the normal are lie in the same plane. पहला रूल क्या बोलता है कि जो इंसिडेंट रे है, ये जो आप देख रहे हो इंसिडेंट रे, और ये जो नॉर्मल है, ये जो आप देख रहे हो नॉर्मल, और ये जो रिफ्लेक्टेड रे है, ये तीनों रे, ये तीनों एक ही प्लेन पर लाई होते हैं, एक ही प्लेन पर होते हैं। That is first rule of या first law of reflection. And the second law is the angle of reflection, the angle of reflection R is always equal to the angle of incident. ये एंगल आई जो है एंगल आर के इक्वल होता है, एंगल आई एंगल आर के इक्वल। जितना इंसिडेंट एंगल होगा, सपोज हम किसी रे को 30 डिग्री से इंसिडेंट करते हैं तो 30 डिग्री से ही क्या होगा, वो रिफ्लेक्ट होता है। ओके, तो ये टू रूल्स हैं, दोनों रूल आपको ध्यान रखना है। एग्जाम में आता है Right laws of reflection. तो ऐसा आपको लिखना है। यहाँ पर कुछ स्पेशल केस मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, वो स्पेशल केस क्या है थोड़ा ध्यान देना। स्पेशल केस क्या है, देखो सपोज हमारे पास इस तरह का कोई सरफेस है, ये सरफेस है और इस सरफेस में हमने एक लाइट परपेंडिकुलर इंसिडेंट किया। यदि हमने किसी लाइट को परपेंडिकुलर इंसिडेंट किया इस तरह से, तो नेचुरली आप देख सकते हो कि यही नॉर्मल भी होगा। चूंकि हम इसको परपेंडिकुलर लाइन ले लिए तो यही नॉर्मल भी होगा। तो इस केस में I equal to क्या होता है, जीरो हो जाता है। Therefore R is also equal to zero. If I is zero then R is also equal to zero. जब आई जीरो होता है तो आर भी जीरो होता है। इस तरह से ये लाइट सेम डायरेक्शन में क्या होता है, रिटर्न हो जाता है। That means ये स्पेशल कंडीशन है, इसको ध्यान रखना। If the light perpendicular incident on the surface, if the light perpendicular incident on the surface, then the reflection of the light will be in same direction. तो लाइट का जो रिफ्लेक्शन क्या होता है वो सेम डायरेक्शन में हो जाता है, जिस डायरेक्शन से वो आया था उसी डायरेक्शन से वो वापस चला जाता है। क्लियर? ये इसका स्पेशल कंडीशन है। ठीक है, तो ये कहलाता है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। आप चाहो तो स्क्रीनशॉट लेते हुए चलो साथ में, या नोट डाउन करते चलो, तभी आप प्रॉपर प्रिपेयर कर पाओगे। इसीलिए हमने डेफिनेशन को स्लाइड में लिख दिया है। Okay, now next topic is images. अब हम देखें कि इमेज क्या होता है। इमेज लाइट के चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है। यदि कोई स्टूडेंट इमेज को प्रॉपर ना समझे तो लाइट का चैप्टर उसको समझ में ही नहीं आएगा, क्योंकि लाइट में जो भी होता है वो इमेज पर बेस्ड वर्क होता है। तो मैंने बहुत बार देखा है कि स्टूडेंट इमेज इमेज तो करते रहते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि भाई इमेज होता क्या है। ये इमेज है, इमेज रियल इमेज है, ये इमेज है, वैसा इमेज है, इमेज इमेज बोलेंगे, लेकिन कभी मैं कई बार क्लास में पूछता हूँ कि इमेज क्या है भाई, what is image, तो आंसर देते नहीं बनता। तो अभी आपको समझना है अच्छे से कि एक्चुअल में इमेज क्या होता है। तो इमेज एक्चुअल में बनता कब है? इमेज बनता है आफ्टर रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब हम मिरर में देखते हैं तो हमारा इमेज दिखाई देता है, या लेंस से हमारा इमेज दिखाई देता है। तो मिरर में रिफ्लेक्शन हो रहा है, मिरर में रिफ्लेक्शन हो रहा है और लेंस में रिफ्रैक्शन हो रहा है। That means reflection और रिफ्रैक्शन के बाद ही इमेज बनता है। और कब बनता है, क्या हमेशा बनता है? तो यहाँ पर हम डेफिनेशन आपको बता रहे हैं कि after reflection और refraction, after reflection और refraction if two or more than two rays are intersect to each other or appear to intersect to each other.
रिफ्लेक्शन या रिफ्रैक्शन के बाद जब two or more than two rays क्या होते हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं या इंटरसेक्ट करते हुए लगते हैं, लगता है कि वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तब क्या बनता है, वहां पर ऑब्जेक्ट का इमेज बनता है। देखो यहाँ पर हमने डेफिनेशन में लिखा हुआ है, यह डेफिनेशन आप आपको ये सब डेफिनेशन प्रॉपर किसी बुक में मिलेगा नहीं, ये आपको टू दी पॉइंट किसी बुक में प्रॉपर मिलेगा नहीं, इसलिए आप यहाँ से या तो नोट्स बनाते चलो या हमारे एप्लीकेशन से आप नोट्स फॉलो कर लेना। ओके, तो क्या डेफिनेशन होगा इसका? After reflection or refraction, after reflection or refraction, क्योंकि दोनों इवेंट के बाद इमेज बनता है। If two or more than two rays, if two or more than two rays intersect to each other or appear to intersect to each other, मतलब या तो इंटरसेक्ट करते हैं or appear to intersect to each other, that means intersect करते हुए दिखते हैं, या तो रियल में इंटरसेक्ट करते हैं या तो ऐसा लगता है कि वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं। ये दोनों कंडीशन क्या होता है, ये जब अभी आपको हम इमेज डायग्राम, रे डायग्राम समझाएंगे तो आपको समझ में आएगा। Intersect to each other is called image, तब क्या कहलाता है, वह इमेज कहलाता है। क्लियर डेफिनेशन लर्न हो गया आप लोग को। If two or more than two rays after reflection or refraction, if two or more than two rays intersect to each other or appear to intersect to each other, then that is the image of object. अब ये टू टाइप्स के होते हैं, टाइप्स ऑफ इमेजेस ये टू टाइप का होता है। First type is real image, first type is real image and second type is virtual image. अब ये रियल और वर्चुअल इमेज क्या होता है, देखो रियल और वर्चुअल इमेज हम किसे कहेंगे, तो नाम से क्लियर है, जो रियल में इंटरसेक्ट करता होगा, रियल इमेज मतलब जो रियल में इंटरसेक्ट करता होगा, और वर्चुअल इमेज का मतलब होता है कि जो इंटरसेक्ट करता हुआ लगता है। इस तरह से रियल इमेज कब बनता है, जब two or more than two rays real में इंटरसेक्ट करते हैं, और वर्चुअल कब बनता है, जब वो इंटरसेक्ट करते हुए लगते हैं। ठीक है, इस तरह से, इस तरह से देखो रियल इमेज और वर्चुअल इमेज की क्या क्या प्रॉपर्टी होती है ये मैं आपको बता दूं। तो सबसे पहले ध्यान में रखना कि रियल इमेज ऑलवेज क्या होता है, इन्वर्टेड होता है। इन्वर्टेड, इन्वर्टेड मतलब उल्टा। Real image is always inverted, मतलब यदि कोई इमेज आपको इन्वर्टेड दिखे, जैसे मान लो मैं अपना इमेज कहीं देखूं और मेरा सिर नीचे पैर ऊपर दिखे, तो मुझे समझ जाना है कि मेरा इमेज रियल बन रहा है। ये मैं पेन रखा हूं, यदि ऐसा है और इमेज इसका ऐसा बने तो वह उसका रियल इमेज होगा। लेकिन जो वर्चुअल इमेज होता है वह इरेक्ट होता है। Virtual image is erect, erect मतलब होता है सीधा।
इरेक्ट मतलब होता है सीधा, ठीक है। तो इस तरह से इसको पहचानते हैं इसके पोजीशन को देख के। Real image is always inverted and virtual image is always erect. जैसे प्लेन मिरर के सामने जब हम खड़े होते हैं तो हमारा जो इमेज है वो वर्चुअल बनता है, क्योंकि सीधा बनता है, जैसे हम होते हैं वैसे ही बनता है। आगे मैं उसको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि प्लेन मिरर से इमेज कैसे बनता है। दूसरा इसका जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है वो ये है कि रियल इमेज को हम सीन देख सकते हैं इन स्क्रीन, हम इसको स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है, इसको हम स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसको डजंट सीन ऑन स्क्रीन। कहने का मतलब क्या हुआ, यदि हमारे पास रियल इमेज बना हुआ है तो उसको हम किसी स्क्रीन पर देख सकते हैं। स्क्रीन पर देख सकते हैं मतलब जैसे हम थिएटर में मूवी देखने जाते हैं, जैसे हम थिएटर में मूवी देखने जाते हैं तो वहां पर आपने देखा होगा कि जो इमेज है वो स्क्रीन में दिखता है, पर्दे पर दिखता है। तो जब हम क्या करें, किसी इमेज को पर्दे पर देख लें, पर्दे पर बना लें, तो वो रियल इमेज होता है। लेकिन वर्चुअल इमेज को डजंट सीन ऑन स्क्रीन, हम स्क्रीन पर नहीं देख सकते, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, एक बार और ध्यान से सुनो। इमेज के टू टाइप्स होते हैं, रियल इमेज और वर्चुअल इमेज। रियल इमेज की खासियत क्या है कि वो हमेशा इन्वर्टेड होता है, that means उल्टा होता है, और हम इसको स्क्रीन पर देख सकते हैं। वर्चुअल इमेज की प्रॉपर्टी क्या होती है कि वर्चुअल इमेज ऑलवेज इरेक्ट होता है, मतलब सीधा होता है, और इसको हम स्क्रीन पर नहीं देख सकते। क्लियर? ये हो गया इमेज के टाइप्स। अब हम देखते हैं मिरर। देखो मैं हर टॉपिक को आपको बहुत डेप्थ के साथ में एक्सप्लेन कर रहा हूं, वो इसलिए कि टेंथ क्लास एक ऐसा क्लास है, मैं आपको थोड़ा पढ़ाते हुए बीच में आपको याद दिला दूं कि फ्यूचर में यदि आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम प्रिपेयर करना है, मतलब आईआईटी जेईई नीट के एग्जाम आपको यदि क्रैक करने हैं, तो उसका स्टार्टिंग क्लास नाइन्थ से ही हो जाना चाहिए। क्लास नाइन्थ से ही आप उसको प्रॉपर वे में पढ़ेंगे, मतलब सुपरफिशियल मत पढ़ो आप किसी भी चीज़ को, क्योंकि नाइन टेन तो बेसिक क्लास है। यदि इस क्लास को आप बहुत सूक्ष्मता से, कीन ऑब्जर्वेशन के साथ और बहुत डेप्थ में कॉन्सेप्ट के साथ में पढ़ेंगे तो भी आपको इलेवन ट्वेल्थ में टॉपिक अच्छा समझ में आएगा और तभी आप कॉम्पिटिटिव के लिए बेटर तैयार हो पाएंगे। तो हमारी पूरी कोशिश है कि जब आप इलेवन ट्वेल्थ क्लास में हमारे लेक्चर देखो तो हम नाइन टेंथ में ही आपको इतना कंटेंट्स पढ़ा दें कि वो लेक्चर आपको बहुत आसान लगे और आप बहुत फास्ट रिकवर कर सको। ओके, चलिए तो हम आगे डिस्कस करें टाइप्स ऑफ इमेज। मिरर यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, टाइप्स ऑफ इमेज नहीं है, टाइप्स ऑफ इमेज तो मैं यहाँ पर पढ़ा दिया है ना, टाइप्स ऑफ इमेजेस पढ़ा दिया, ये टाइप्स ऑफ मिरर है। चलो भाई इसको मैं करेक्शन कर देता हूँ।
टाइप्स ऑफ मिरर। तो पहले तो ये देखें कि मिरर क्या होता है, फिर उसके टाइप पर डिस्कस करेंगे। टाइप्स ऑफ मिरर, मिरर के कितने टाइप होते हैं? तो यहाँ हमने मिरर का टू टाइप्स आपको शो किया है। एक होता है प्लेन मिरर और दूसरा होता है स्फेरिकल मिरर। ये सिंगल एस रहेगा, स्फेरिकल मिरर, ठीक है। कहीं कहीं पर स्पेलिंग वगैरह थोड़ा बहुत टाइपिंग मिस्टेक के कारण होता है, वो आप समझ लेना, कंसीडर कर लेना, उतना आपको पता है। तो मिरर क्या होता है, सबसे पहले हम डिस्कस करें कि एक्चुअल में मिरर क्या होता है। What is mirror? Mirror तो आप रोज यूज करते हो, तो कभी आपने सोचा कि भाई मिरर क्या होता होगा, मिरर किसे कहते हैं? तो मिरर एक्चुअल में हम किस लिए यूज करते हैं? अपना इमेज देखने के लिए। ज़्यादा मिरर, वैसे मिरर के बहुत यूज है, लेकिन हम लोग अपने कॉमन लाइफ में इमेज देखने के लिए ही हम उसका यूज़ करते हैं, ये आपको पता है। अब यहाँ पर आप देखो कि मिरर का यूज़ हम जब करते हैं तो कितने तरह के मिरर हम यूज़ करते हैं? तो ज़्यादातर तो हम लोग प्लेन मिरर ही यूज़ करते हैं अपने चेहरा देखने के लिए, लेकिन मिरर और भी होते हैं। कौन? स्फेरिकल मिरर, जिसमें कॉनकेव और कॉन्वेक्स इसके टू टाइप्स होते हैं, ठीक है। तो पहले तो हम डिस्कस करें एक्चुअल में मिरर है क्या, व्हाट इज मिरर। तो कॉमन वे में जब मैं किसी भी स्टूडेंट से पूछता हूं कि भाई मिरर क्या है, तो बोलते हैं कि सर जो लाइट को रिफ्लेक्ट करता है वो मिरर है, which reflect the light is called mirror. तो इसका मतलब तो सभी ऑब्जेक्ट मिरर हो गए, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हर ऑब्जेक्ट लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, इसीलिए वो दिख रहा है। हर ऑब्जेक्ट लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, इसीलिए वह दिख रहा है। यदि वह लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता तो हम उसको देख भी नहीं पाते। ओके, तो फिर मिरर क्या हुआ भाई? फिर फिर मिरर किसको कहेंगे हम? तो मिरर का मतलब यह है कि जो मैक्सिमम लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है। बाकी जो ऑब्जेक्ट हैं वो 100% लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करते, उसमें से कुछ पार्ट को रिफ्लेक्ट करते हैं और कुछ पार्ट को एब्जॉर्ब भी कर लेते हैं। इस प्रकार से mirror is a device which reflect near about 100% light. देखो यहां पर नियर अबाउट बोल रहा हूं ना मैं, 100% लाइट, इसका मतलब क्या हुआ? विच रिफ्लेक्ट 100% लाइट। तो भाई इस दुनिया में ऐसा कोई ऑब्जेक्ट नहीं है जो लाइट को 100% रिफ्लेक्ट कर दे, वो तो आइडियल कंडीशन हो गया। और आइडियोलॉजी तो केवल सोचने का चीज़ होता है, उसको कंप्लीट 100% फॉलो करना मुश्किल होता है। आइडियल कंडीशन का मतलब यही होता है। तो 100% तो नहीं, लेकिन वह मैक्सिमम लाइट को नियर अबाउट 90, मोर देन 95% लाइट को क्या करता है, वो रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन हम डेफिनेशन में लिख देते हैं mirror is a device which reflect 100% light. जो लाइट को रिफ्लेक्ट 100% रिफ्लेक्ट कर दे वो मिरर कहलाता है। इस प्रकार से देखो टाइप्स ऑफ मिरर, कि मिरर के कितने टाइप होते हैं। तो मिरर के हमारे पास टू टाइप्स होते हैं, एक प्लेन मिरर और दूसरा स्फेरिकल मिरर।
प्लेन मिरर और स्फेरिकल मिरर। प्लेन मिरर का मतलब क्या होता है, जिसका सरफेस प्लेन हो। प्लेन मिरर तो अभी मैंने आपको पीछे बताया, वो सब प्लेन मिरर है। फिर हम देखेंगे स्फेरिकल मिरर। तो स्फेरिकल मिरर क्या होता है, जब किसी स्फेयर को, जब किसी स्फेयर को, जैसे यहाँ पर मैं अभी आगे डिटेल में पढ़ाऊंगा, लेकिन एक एग्जांपल से मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ कि सपोज ये कोई स्फेरिकल ऑब्जेक्ट है और इस स्फेरिकल ऑब्जेक्ट को मैंने क्या कर दिया, कटिंग कर दिया, ऐसा ये दो अलग-अलग पीस निकाल लिया और एक पीस को ये, अब यहाँ पर देखो ये दो मिरर देख रहे हो, जो सॉरी ये जो स्फेरिकल जो अपने पास ऑब्जेक्ट था, मतलब सपोज वो ग्लास, एक हालो ग्लास स्फेयर था, उसमें हमने दो पीस कटिंग किया दोनों साइड से। अब ये वाले पीस में हम क्या किए, इसके ये जो ऊपर उठा हुआ हिस्सा है इसको पॉलिश कर दिए, ये पॉलिश कर दिए इस तरह से। तो इसका जो दबा हुआ हिस्सा है वो शाइनिंग हो गया और तब बन गया ये कॉन्केव मिरर। ये बन गया कॉन्केव मिरर। मतलब कॉन्केव मिरर ऐसा मिरर होता है जिसका शाइनिंग सरफेस अंदर की ओर दबा होता है और पॉलिश वाला सरफेस ऊपर उठा हुआ रहता है। अब यहाँ पर आप फिगर में देख रहे हो, इसको हमको कॉन्वेक्स बनाना है, तो हम क्या किए, इसका ये वाला जो हिस्सा है उसको पॉलिश कर दिए, तो इसका शाइनिंग सरफेस क्या हो गया, ऊपर उठा हो गया हो गया, तब ये क्या कहलाता है, कॉन्केव कहलाता है। ये है कान, सॉरी ये कॉन्वेक्स है, ये कॉन्वेक्स मिरर है और ये क्या है, कॉन्केव मिरर है। आगे बात समझ में, अभी तो इसको हमको डिटेल में पढ़ना है। तो ये होता है, तो कॉन्वेक्स और कॉन्केव, ये एक प्लेन मिरर और दूसरा स्फेरिकल मिरर। वैसे हम मिरर के दो ही टाइप पढ़ते हैं, लेकिन तीसरा टाइप भी हम कभी-कभी हायर क्लास में जाते हैं तो हमको पढ़ने को मिलता है। मैं यहाँ पर आपको उसको थोड़ा समझा देता हूँ। और तीसरा टाइप जो हम बोलते हैं वो है पैराबोलिक मिरर। एक्चुअल में पैराबोलिक मिरर को भी हम स्फेरिकल मिरर के ही टाइप में लेते हैं, लेकिन पैराबोलिक मिरर में थोड़ा डिफरेंस होता है। इसका जो अपर्चर होता है, आगे अपर्चर क्या होता है मैं आगे समझाऊंगा। तो पैराबोलिक मिरर कभी आपको बुक में मिलेगा, टेंथ लेवल के बुक में कभी मिलता भी है कभी नहीं मिलता है, लेकिन नाम जान लो इसका। पैराबोलिक मिरर क्या होता है, पैराबोला एक शेप होता है और ये पैराबोला का शेप का होता है, इसीलिए हम इसको पैराबोलिक मिरर कहते हैं। और वो इस तरह से होता है, मतलब इसका कर्व बहुत अंदर की ओर दबा होता है। फिगर से आप समझ जाओगे। ये जो आप देख रहे हो ये पैराबोलिक मिरर है, ऐसा होता है पैराबोलिक मिरर। पैराबोला एक शेप होता है। यहाँ पर कॉन्केव और कॉन्वेक्स को आप देख रहे हो कि वो तो उसका जो आर्क है वो कम है, यहाँ पर देखो, लेकिन पैराबोलिक मिरर में इस तरह से होता है। तो तीसरा टाइप भी आप नाम के लिए कम से कम जानो। आपके क्लास में इसका कोई यूज नहीं है, न इसका कोई नाम है, लेकिन नॉलेज होना चाहिए, स्टूडेंट को नॉलेज होना चाहिए कि कल के लिए आप जब हायर क्लास में physics पढ़ो और इसको पढ़ो तो आपको पता रहना चाहिए कि भाई यहाँ टेंथ क्लास के क्लास में हमको किसी टीचर ने समझाया था कि पैराबोलिक मिरर भी होता है। तो बेसिकली हम मिरर फिर थ्री टाइप से कर सकते हैं। एक क्या है, प्लेन मिरर, जिसका सरफेस प्लेन हो। चलो भाई उसका भी फिगर बना देते हैं, ठीक है, बहुत बार बनाया फिर भी बना देते हैं। ये हमारा प्लेन मिरर है, सबसे फेमस मिरर जिसका आप रोज यूज करते हो। तो ये है टाइप्स ऑफ मिरर। ओके, अब यहाँ पर हम देखें image formation by a plane mirror. अब हमको यहाँ पर समझना है कि प्लेन मिरर इमेज फॉर्मेशन कैसे करता है, प्लेन मिरर के थ्रू हम इमेज कैसे बनाते हैं, इसको हमको समझना है, ठीक है। तो कैसे बनाते हैं, बनाता है, देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ध्यान से समझना। जब तक आप ये नहीं समझोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि प्लेन मिरर कैसे काम करता है। ये हमने एक बेस बना लिया, एक फाउंडेशन कहना चाहिए इसका, ये बेस बना लिया और इसमें हम लगा दिए यहाँ पर एक प्लेन मिरर। ये सपोज एक प्लेन मिरर है, ये वर्टिकल इस पर खड़ा हुआ है, ठीक है। तो प्लेन मिरर को हमने वर्टिकल यहाँ पर खड़ा किया हुआ है। यहाँ देखो मिरर को शो करने के लिए हम इसका पॉलिश वाला एरिया जरूर बनाते हैं, नहीं तो पता नहीं चलता कि कौन सा एरिया में रिफ्लेक्ट करना है और कौन सा पॉलिश वाला है। तो हमने यहाँ पर इसमें पॉलिश कर दिया। अब इसके सामने एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, इसके सामने सपोज ये हमने एक ऑब्जेक्ट रखा, ये ऑब्जेक्ट रखा। अब इस ऑब्जेक्ट का इमेज कैसे बनेगा ये हमको देखना है। तो हम क्या करते हैं, इस ऑब्जेक्ट से टू रेज इंसिडेंट करते हैं। एक रे मैंने इधर इंसिडेंट किया और दूसरा रे ये इंसिडेंट किया। क्लियर। अब इस रे को हम क्या करें, ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा। पहले से मैं इमेज बना देता हूं तो ज़्यादा बेहतर है। अंदाज से मैं एक इमेज पहले से बना देता हूं तो फिगर बनाने में थोड़ी सुविधा होती है, परफेक्ट फिगर बनता है। देखो रे डायग्राम बनाना एक टेक्निक का मैटर है, जब तक आपके पास टेक्निक नहीं होगा आप रे डायग्राम नहीं बना सकते। देखो इमेज बना कैसे है, ध्यान समझना, क्योंकि इमेज फॉर्मेशन सबसे इंपॉर्टेंट बात होता है लाइट के चैप्टर में, चाहे कोई सा भी मिरर हो। यहां पर आप देख रहे हो ए बी, ए बी एक ऑब्जेक्ट है और यहां से जो लाइट इंसिडेंट हुआ, ये एक लाइट इंसिडेंट हुआ और ये दूसरा लाइट इंसिडेंट हुआ, दोनों लाइट रेज यहां पर आके टकराते हैं ये, और टकराने के बाद इस डायरेक्शन में ये रिफ्लेक्ट हो जाते हैं।
ये तो दोनों लाइट रेज यहाँ पर आके टकराने के बाद इस डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाते हैं। और देखो आगे ये दोनों लाइट इस तरह से फैलते हुए जा रहे हैं, दोनों लाइट इस तरह से फैलते हुए जा रहे हैं। तो चूंकि दोनों लाइट आपस में फैलते जा रहे हैं और इसको जब हम पीछे बढ़ाएंगे तो एक दूसरे को इंटरसेप्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर इसका इमेज बन गया ए डैश बी डैश। ये इसका इमेज है ए डैश बी डैश, यह इस ए बी का इमेज है ए डैश बी डैश। इस तरह से प्लेन मिरर से इमेज बनता है। तो इस, इस इमेज फॉर्मेशन को देख के आप क्या समझ सकते हो कि इसका क्या-क्या स्पेशल प्रॉपर्टीज हैं। पहला प्रॉपर्टी तो ये कि इमेज, इमेज के यहाँ पर मैं प्रॉपर्टी लिख रहा हूँ, वो क्या है, बिहाइंड मिरर। बिहाइंड मिरर बनता है, that means mirror के पीछे बनता है। पहली प्रॉपर्टी तो यह है कि यह मिरर के पीछे बनता है। देखो यहाँ पर सामने में ऑब्जेक्ट है, ये ओ फॉर ऑब्जेक्ट है और ये आई फॉर इमेज है। तो इमेज क्या बनता है, मिरर के बिहाइंड दूसरी ओर बनता है। दूसरा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या है इसका कि ये कैसा है, इरेक्ट है। और इरेक्ट होने के कारण, चूंकि ये इरेक्ट है इसलिए क्या है, ये वर्चुअल है। इरेक्ट एंड वर्चुअल, ये क्या है, इरेक्ट है और इरेक्ट होने के कारण क्या है, ये वर्चुअल है। थर्ड इसका प्रॉपर्टी क्या है, थर्ड प्रॉपर्टी क्या है, देखो सेम साइज का बनता है, same size of object, object के सेम साइज का बनता है। कहने का मतलब जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होता है उतना ही बड़ा इमेज बनता है, जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होता है उतना ही बड़ा इमेज बनता है, उससे छोटा या बड़ा नहीं बनता। ये कुछ इसके, इसके प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। और फोर्थ प्रॉपर्टी क्या है, इक्वल डिस्टेंस पर बनता है, इक्वल डिस्टेंस पर बनता है। वैसे कुछ प्रॉपर्टीज नेक्स्ट स्लाइड में मैंने लिखा हुआ है, वहां पर मैं आपको और उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। सेम साइज का मतलब यहां पर आप फिगर में देख रहे हो कि जितना बड़ा हमारा ऑब्जेक्ट था हमने इमेज को भी उतना ही बड़ा बनाया है, लगभग यहाँ पर फिगर में अंदाज से बनाया है, लेकिन हमने उतना ही बड़ा बनाया है। तो जिस साइज का ऑब्जेक्ट होता है, जिस साइज का ऑब्जेक्ट होता है उसी साइज का इमेज होता है, ठीक है। इस तरह से क्या होता है, इसकी प्रॉपर्टी होती है। तो image formation by a plane mirror, ये आपको समझना है कि किस तरह से वह इमेज बनाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जब तक स्टूडेंट ये नहीं समझेगा कि प्लेन मिरर किस तरह से इमेज बनाता है, इसका कोई भी चीज़ समझ में नहीं आएगा। ओके, अब हम देखते हैं इसके कुछ प्रॉपर्टीज। ये जो प्रॉपर्टीज हैं ये हमने लिखा हुआ है, characteristics of image formed by plane mirror. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थोड़ा ध्यान से समझना। तो पहला पॉइंट क्या है इसका, देखो, the image of a object is always virtual and erect. ये सब मैंने पिछले स्लाइड में आपको समझा दिया कि इससे जो इमेज बनता है, the image of a object is always virtual and erect, virtual और इरेक्ट बनता है। सेकंड पॉइंट में देखो, थोड़ा सा जूम कर देता हूं मैं, और सेकंड पॉइंट में आप देखो, सेकंड पॉइंट क्या कहता है, the size of image in a plane mirror is always the same as the size of object. ये पीछे भी मैंने एक्सप्लेन किया है, लेकिन यहाँ पर मैं उसको पॉइंट टू पॉइंट आपको बता रहा हूँ, clear. Next, the image formed in a plane mirror is behind mirror, mirror के पीछे बनता है, ये भी मैंने आपको बताया। The image formed in a plane mirror is laterally inverted, ठीक है। लेटरली इन्वर्टेड का मतलब क्या होता है, इस पॉइंट को थोड़ा ध्यान से समझना। लेटरल इन्वर्सन इसका एक प्रॉपर्टी होता है। वो लेटरल इन्वर्सन क्या होता है, अभी आगे के पॉइंट पर उसको एक्सप्लेन करूंगा कि प्लेन मिरर के खासियत होता है कि वह लेटरल इन्वर्सन कर देता है। That means हमारे पार्ट को, हमारा जो ऑब्जेक्ट का पार्ट है उसके लेफ्ट साइड को राइट में बनाता है और राइट साइड को लेफ्ट में बनाता है। आप प्लेन मिरर के सामने खड़े होकर अपने लेफ्ट हैंड के मूव करोगे तो वहां पर आपको राइट हैंड को मूव करता हुआ आपके मिरर पर दिखेगा, या आप राइट हैंड को मूव करोगे तो लेफ्ट हैंड मूव होता हुआ दिखेगा। इसके इस नेचर को हम क्या कहते हैं, इसका लेटरल इन्वर्सन कहते हैं, ठीक है। लेटरल इन्वर्सन कैरेक्टरिस्टिक्स इसका कहलाता है। इसका नेक्स्ट पॉइंट देखो, the distance between the image obtained in the same, distance same होता है डिस्टेंस बिटवीन द ऑब्जेक्ट. ये देखो इक्वल डिस्टेंस। तो मैंने सारे पॉइंट यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है, फिगर में बता भी दिया है और उसके बाद उसको वहां मेंशन भी किया है। देखो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और ध्यान रखना, यदि ऑब्जेक्ट, यदि ऑब्जेक्ट मिरर के तरफ you velocity से मूव करे, if the speed of object is u towards mirror, then the speed of image is always u towards mirror. मतलब यदि कोई ऑब्जेक्ट 10 मीटर पर सेकंड के स्पीड से मिरर की तरफ मूव करे, यदि कोई ऑब्जेक्ट 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से मिरर की तरफ मूव करे तो उसके बिहाइंड जो इमेज बना हुआ है वह इमेज भी 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से मिरर के तरफ मूव करता है। लेकिन टूवर्ड्स ऑब्जेक्ट के है तो 20 हो जाएगा, ध्यान रखना, u प्लस यू हो जाएगा क्योंकि यहाँ रिलेटिव वेलोसिटी होगा। तो टूवर्ड्स मिरर बोल रहा है कि टूवर्ड्स ऑब्जेक्ट बोल रहा है, ध्यान रखना। कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन को पूछा जाता है और ये पूछ देता है कि टूवर्ड्स ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की तरफ किस स्पीड से मूव हो रहा है ऐसा बोल देता है। तो जब ये ऑब्जेक्ट मिरर की तरफ you speed से होगा तो इमेज भी you speed से मिरर की तरफ होगा, लेकिन ये जो इमेज है उसको ऑब्जेक्ट की तरफ बोलेंगे तो टू you हो जाएगा। तो ये सभी पॉइंट्स आपको यहाँ पर समझना है। ये आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, characteristics of image formed by plane mirror, ये बहुत इंपॉर्टेंट है सभी पॉइंट्स, इसमें से कोई भी पॉइंट आपको कभी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्लेन मिरर का कैरेक्टरिस्टिक्स कंप्लीट हुआ। Okay, now next topic is spherical mirror. देखिए अभी तक हमने प्लेन मिरर का कंप्लीट कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया, अब हम पढ़ेंगे स्फेरिकल मिरर। स्फेरिकल मिरर सबसे पहले तो हम देखें स्फेरिकल मिरर होता क्या है, कैसे बनाते हैं, फिर इसके टू टाइप्स होते हैं, कॉन्वेक्स और कॉन्केव, ये कैसे बनाते हैं ये हमको सबसे पहले समझना है। स्फेरिकल मिरर का मतलब होता है ऐसा मिरर जिसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, जिस सरफेस से हम रिफ्लेक्शन करते हैं वो स्फेरिकल हो। तो जनरली इसको हम एक हॉलो स्फीयर ले लेते हैं, सपोज ग्लास का हम एक हॉलो स्फीयर ले लेते हैं। ये थोड़ा कंस्ट्रक्शन का मैं आपको आइडिया दे दूँ कि किस तरह से कंस्ट्रक्शन हम इसका करते हैं। सपोज ये हॉलो स्फीयर है, हॉलो स्फीयर है ग्लास का, और हमने इस हॉलो स्फीयर को क्या किया, इसका कटिंग किया। सपोज हमने इसको कट किया, किस तरह से, टू पार्ट में कट किया, ये ये वाला और इस साइड से ये वाला पार्ट कट ली, कट कर लिया। कैसा भी कर सकते हैं, किधर से भी कर सकते हैं। मतलब एक हॉलो स्फीयर का हमको एक, आ, एक आर्क वहां से लेना है, ये हमने लिया। देखो यहाँ पर ये इसका सेंटर है, ये इस स्फीयर का सेंटर है। अब हमने क्या किया, इसमें एक पीस लिया और उसके कॉन्केव मिरर बनाया। मिरर के टू टाइप्स होते हैं, concave mirror and convex mirror, ठीक है। इसके बाद मैं एक और मिरर के बारे में आपको इंट्रोडक्शन दूंगा, लेकिन जनरली टेंथ के स्टूडेंट्स उसको नहीं पढ़ते हायर क्लास में, लेकिन मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल आपको कॉन्केव और कॉन्वेक्स में सबसे पहले एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो देखो हम कॉन्केव मिरर कैसे बनाएंगे। ये हमने जो पीस लिया, एक बार मैं फिर उसका आपको यहाँ पर कंस्ट्रक्शन दिखा रहा हूँ। ये कॉन्केव मिरर बनाने के लिए हम ये जो यहाँ पर मैंने बनाया है उसका एक पीस इस प्रकार से एक टुकड़ा हमने यहाँ से लिया और इस टुकड़े का हम क्या किए, एक साइड को हमने पॉलिश कर दिया। सपोज ये वाला जो पोर्शन है इसको हमने पॉलिश कर दिया, ये पॉलिश एरिया है। मरकरी से मरकरी के साथ और बहुत से एलिमेंट्स मिला के एक पॉलिश बनाया जाता है और उस पॉलिश से हमने क्या किया, एक सरफेस को पॉलिश कर दिया। ऐसा करने पर ये जो आउटसाइड है जिसको आप देख रहे हो, बाहर का साइड जो उठा हुआ है वो पॉलिश एरिया है, और जो अंदर की ओर दबा हुआ है वह क्या है, शाइनिंग सरफेस है, वह शाइनिंग सरफेस है। तो शाइनिंग सरफेस जब क्या होता है, कॉन्केव हो, अंदर की ओर दबा हो, तब हम उसे क्या कहते हैं, कॉन्केव मिरर कहते हैं। ये जो फिगर आप देख रहे हो ये कॉन्केव मिरर का है। लेकिन जब हमको कॉन्वेक्स मिरर बनाना होता है तो कॉन्वेक्स मिरर बनाने के लिए हम क्या करते हैं, देखो ये हमने जो स्फेयर लिया इसका हमने कटिंग किया, और अब हम पॉलिश एरिया के साइड को चेंज कर दिए। अब हम पॉलिश एरिया के साइड को चेंज कर देंगे और चेंज करके क्या करेंगे अब देखो, अब हम इसके इनर साइड को हमने पॉलिश कर दिया। देखो ये वाला जो अंदर दबा हुआ एरिया है इसको हम पॉलिश कर दिए, तो यहाँ शाइनिंग सरफेस ये हो गया। तो इस तरह के मिरर को हम क्या कहेंगे, कॉन्वेक्स मिरर कहते हैं। तो कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्केव मिरर में शाइनिंग सरफेस अंदर की ओर दबा होता है और कॉन्वेक्स मिरर में जो शाइनिंग सरफेस है वो बाहर की ओर उठा होता है। एक थर्ड टाइप का मिरर भी होता है जो आप हायर क्लास में पढ़ोगे, लेकिन नाम कम से कम आपको इस क्लास में जानना चाहिए। वो थर्ड टाइप का मिरर क्या है, पैराबोलिक मिरर। पैराबोलिक मिरर आपको कम से कम इसका नाम तो जानना चाहिए। पैराबोलिक मिरर क्या होता है, जो पैराबोलिक शेप का होता है। पैराबोला क्या है, एक डिजाइन है, एक ज्योमेट्रिकल डिजाइन है। जैसे सर्कल होता है, स्फीयर होता है, ट्रायंगल होता है, उसी तरह से पैराबोला भी होता है, जिसको आप इलेवन ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे। तो पैराबोला के शेप का जो मिरर बनाया गया उसको हम पैराबोलिक मिरर कहते हैं। इस टाइप का होता है। देखो मिरर कैसा होता है, मैं आपको समझा दूं। पैराबोलिक मिरर ऐसा होगा। पैराबोलिक मिरर जो शेप होता है वह पैराबोलिक मिरर इस तरह से होता है, ऐसा शेप होता है पैराबोलिक मिरर का। और इसके हम आउटसाइड को पॉलिश कर देते हैं। यहाँ पर जो इसका आउटसाइड है ये हम पॉलिश करते हैं, ये इसका पॉलिश एरिया है, तब हम इसको पैराबोलिक मिरर कहते हैं। ये कहलाता है पैराबोलिक मिरर। ओके, तो यहाँ पर क्या होता है, देखो स्फेरिकल मिरर और पैराबोलिक मिरर में डिफरेंस क्या आप देख रहे हो। इसका जो स्फेरिकल आर्क होता है ये क्या होता है, बहुत कम होता है, जिसको अपर्चर बोला जाता है। आगे मैं पढ़ाऊंगा इसके जो पार्ट्स अपन पढ़ेंगे तो। और ये जो होता है ये बहुत ज़्यादा अंदर की ओर दबा हुआ होता है। दोनों फिगर से आप समझ गए होंगे कि जो कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर का जो लाइट एंटर करने का जो सरफेस है वो क्या होता है, लगभग स्ट्रेट लाइन की तरह होता है। लेकिन इसका जो होता है पैराबोलिक मिरर का, वो कंप्लीट क्या होता है, अंदर की ओर बहुत ज़्यादा दबा होता है। देखो ये एरिया, इसमें कई बार रिफ्लेक्शन कर सकते हैं अपन। एक बार लाइट एंटर करने के बाद हम मो अगेन एंड अगेन बार बार उससे रिफ्लेक्शन कर सकते हैं। ये क्या कहलाता है, पैराबोलिक मिरर कहलाता है। ओके, तो ये इसका इंट्रोडक्शन है स्फेरिकल मिरर का। अब हम यहाँ पर देखते हैं sign convention for spherical mirror. Sign convention, हम पहले स्फेरिकल मिरर का थोड़ा सा अपन इंट्रोडक्शन, इसको एक काम करता हूं मैं, इसके पहले मैं आपको इसके पहले मैं आपको बता रहा हूं इसके पार्ट्स के नेम, ठीक है। इंट्रोडक्शन इसका, इसका इंट्रोडक्शन मैं एक तरह से आपको बता दूं। इंट्रोडक्शन आप इंट्रोडक्शन में मैं आपको ये बताऊंगा कि इसके जो अलग-अलग पार्ट होते हैं, उसका नाम क्या होता है, उसको हम किस तरह से कहते हैं, वो कॉन्वेक्स कॉन्केव के दोनों के लिए एक तरह का होता है। तो यहाँ पर मैं एक मिरर बना के आपको उसके सभी पार्ट्स को इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ कि हम इसको किसको क्या बोलेंगे। ठीक है, सपोज यहाँ पर मैंने एक मिरर बनाया, एक बड़ा सा मिरर बना के उसके हर पार्ट, ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जब तक आप उसके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स का नाम नहीं जानेंगे तब तक क्या है आप उसको इसका स्टडी प्रॉपर नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखो, ये हमने एक मिरर बनाया। अब यहाँ पर जो इसके पार्ट्स हैं वो क्या क्या होता है देखो। सबसे पहले मैंने एक स्ट्रेट लाइन ड्रा किया, ये यहाँ पर देखो ये जो पॉइंट है जो लगभग मिड पॉइंट होता है मिरर का, यहाँ पर मैंने जो मिरर बनाया है वो सब सपोज वो देखो यहाँ पर कॉन्केव मिरर मैंने बनाया है और कॉन्वेक्स के लिए भी ये सब अप्लाई होगा। बहुत आराम से रिलैक्स आप इसके एक एक पॉइंट को ध्यान से समझो। देखो एक चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखना, नाइन्थ और टेंथ क्लास का जो बेसिक साइंस है, जो physics का जो या केमिस्ट्री का किसी भी सब्जेक्ट का जो बेस है, वो यदि आप बहुत अच्छे से कर लेते हो तो इन फ्यूचर इलेवंथ और ट्वेल्थ क्लास में जाने पर आपका वर्क बहुत आसान हो जाता है। इसलिए हर स्टूडेंट को मैं बोलता हूँ कि नाइन टेंथ के कंटेंट्स को आपको बहुत ही डेप्थ में जाके पढ़ना चाहिए। ऐसा नहीं कि रट्टा मार लिया बिना कुछ समझे। नाइन टेंथ के साइंस को रटने वाला स्टूडेंट फिर इलेवंथ क्लास से प्रॉब्लम फेस करना शुरू कर देता है। इसलिए चीज़ों को बहुत ध्यान से समझो, हर चीज़ छोटी छोटी बातों को मैं आपको बता रहा हूँ। और टेंथ क्लास का कंटेंट्स प्रोवाइड कराने का मेरा मकसद भी यही है कि जब आप मेरे इलेवंथ और ट्वेल्थ क्लास के क्लास लो तो आपको बहुत आसान लगे चीज़ों को समझने में। उस लेवल पर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, including preparation of NEET and I I T also. I I T और नीट के लिए यदि आप प्रिपरेशन करते हैं तो उसके लिए आपका बेस बहुत स्ट्रांग होना जरूरी है। तो ये देखो, ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, पोल। ये पॉइंट का नाम है पोल। तो एक एक इसके पार्ट्स को समझना है, कौन सा पार्ट्स क्या कहलाता है, ये कहलाएगा पोल। अब देखो, आपने ये प्रीवियस फिगर में देखा कि हमको जब कॉन्केव मिरर बनाना था तो उसको हमने एक स्फेरिकल, हालो स्फेरिकल ऑब्जेक्ट से हमने उसको कट करके निकाला। तो इसका एक सेंटर था, ये सी इसका सेंटर था। तो जब ये पीस कट के निकल जाएगा तब भी उसका सेंटर तो वही रहेगा, तब भी इसका सेंटर यही रहेगा। तो उसका जो सेंटर था, मतलब उस स्फेयर का जिससे इस पीस को निकाला गया है, जिस स्फेयर से इस पीस को निकाला गया है, उसका जो सेंटर होता है वो यहाँ पर रहेगा और उसको हम कहते हैं सी, ये, ये स्मॉल सी, और इसको कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। इसको बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। मैं सिंबॉलिक लिख रहा हूं ताकि आगे मैं उसको एक्सप्लेन करके आपको बता दूं कि कौन क्या है, ठीक है। तो ये जो है, इसको मैं P लिख रहा हूं, ये P है, ये C है। अब देखो P और C के ठीक मिड में, <clears throat> P और C के ठीक मिड पॉइंट में एक पॉइंट होता है, इस पॉइंट को हम एफ, F कहते हैं। ये क्या कहलाता है, इसका फोकस कहता है, फोकस पॉइंट कहलाता है। फोकस पॉइंट और फोकल लेंथ दोनों अलग अलग होता है। ये मैं आपको अभी एक्सप्लेन करूंगा कि कौन सा पॉइंट फोकस है और कौन सा पॉइंट फोकल लेंथ है। ओके, तो ये इसका सी कहलाता है। और ये जो सी पी है या पी सी है वो क्या है, उसका प्रिंसिपल एक्सिस होता है। और यहाँ पर मिरर का, यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिसको ध्यान से समझना, मिरर के इस एंड से इस एंड तक मिलाने वाला जो लाइन है, जिसको मैं यहाँ पर नाम दे रहा हूँ एम एम डैश, सपोज ये है एम एम डैश, ये जो पॉइंट्स है। और ये स्फेरिकल मिरर मैं आपको बता रहा हूँ, that means ये जो इंट्रोडक्शन है वो कॉन्वेक्स के लिए भी अप्लाई होगा और कॉन्केव के लिए भी अप्लाई होगा, बस उसके साइड चेंज हो जाएंगे, ये ध्यान में रखना। जैसे इधर है वो उसका उस साइड में हो जाएगा। अच्छा, एक फिगर मैं और बना देता हूँ आपको ताकि किसी तरह का भी कंफ्यूजन किसी स्टूडेंट को नहीं होना चाहिए। चलिए एक फिगर मैं यहाँ पर और कॉन्वेक्स के लिए बना देता हूँ ताकि आपको पूरी बात बहुत स्पष्ट पता रहे। अब यहाँ पर आप देखो, मैं एक और फिगर से ये सभी चीज़ आपको शो कर रहा हूँ। इसमें सब चीज़ इसके अंदर साइड में रहेगा। ये कॉन्वेक्स है, ये हमने यहाँ पर इसका कॉन्वेक्स मिरर बनाया हुआ है ये। तो इसमें कौन कौन सा पॉइंट क्या होगा, इसमें यही पॉइंट P होगा, यहाँ पर ये पॉइंट C होगा और यहाँ पर ये पॉइंट फोकस होगा। यहाँ पर ध्यान रखना कि जो अंदर की ओर दबा हुआ हिस्सा होता है वहीं पर F रहेगा और वहीं C रहेगा। तो यहाँ पर शाइनिंग सरफेस की ओर होता है और ये क्या होता है, पॉलिश एरिया की ओर होता है। तो दोनों में इस डिफरेंस को समझना है। और यहाँ पर भी जो एम एम डैश है, जब इसको अपन डॉटेड लाइन से जो हम मिलाए हुए हैं वो भी यहाँ पर एम एम डैश ही लिख देता हूँ मैं, एम एम डैश, और सब के सिंबल को मैं यहाँ पर आपको लिखते जा रहा हूँ कि कौन पॉइंट क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सभी पॉइंट्स को लिख रहा हूँ। देखो सबसे पहले ये P, तो P को हम क्या बोलते हैं, पोल, P for पोल, ये P पोल कहलाता है। C क्या कहलाता है, centre of curvature, centre of curvature, C centre of curvature कहलाता है। और F point क्या कहलाता है, फोकस, फोकस पॉइंट या खाली फोकस भी कह देते हैं। ये थ्री पॉइंट्स के नाम ये हैं। और डिस्टेंस में जो डिस्टेंस यहाँ पर लिखा गया है वो डिस्टेंस को मैं अलग से यहाँ पर आपको शो कर रहा हूँ कि हम किस डिस्टेंस को क्या कहते हैं। यह तो हो गया पॉइंट्स, ये पॉइंट्स के नाम है कि किस पॉइंट को हम क्या कहते हैं। और डिस्टेंस में हम किसको क्या कहेंगे, ध्यान देना। यहाँ पर डिस्टेंस में हम सबसे पहले पीसी, ये जो पीसी है मतलब पी से लेके सी तक का जो डिस्टेंस है यहाँ से, या पीसी लाइन है, पूरे पीसी लाइन को अपन कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस, ये P X line principal axis कहलाता है। ये पूरा लाइन क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस कहलाएगा। और यही पी सी जो डिस्टेंस है, ये पी सी जो डिस्टेंस है उसको हम रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। अब यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होना कि सर आप पीसी को प्रिंसिपल एक्सिस लिखे हो, पीसी को रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हो। पीसी लाइन का नाम, पीसी लाइन का नाम प्रिंसिपल एक्सिस है, लेकिन पीसी जो डिस्टेंस है, पीसी जो डिस्टेंस है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर है और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल आर से। रेडियस ऑफ कर्वेचर को हम कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद देखो पीएफ, ये जो पीएफ डिस्टेंस है, ये, ये पीएफ डिस्टेंस को कहलाता है फोकल लेंथ, ये फोकल लेंथ कहलाता है और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एफ से। फोकल लेंथ हम रिप्रेजेंट करते हैं किसको, स्मॉल एफ से करते हैं। और एम एम डैश आप देख रहे हो जो लाइन एम एम डैश जो होता है वो मिरर का अपर्चर कहलाता है, aperture of the mirror. Aperture का मतलब होता है उसका जो सामने का एरिया है, जितने एरिया से लाइट एंटर करता है, मतलब इस एम और एम एरिया से ही लाइट इसमें एंटर कर सकेगा, तो अपर्चर कहलाता है। मतलब डोर है उसका, उसका डोर है जहां से लाइट उसके अंदर में एंटर करता है, उसके अंदर प्रवेश करता है। उस डोर को समझ लो, जैसे हम किसी घर में घुसते हैं तो डोर होता है ना, उतना एरिया में तो अपन घुस सकते हैं ना, डोर से ज़्यादा बड़े एरिया में तो हम घुस नहीं सकते। मान लो किसी ऑब्जेक्ट का साइज डोर से बड़ा है तो उसके अंदर हम उसको नहीं ले जा सकते। उसी तरह से यहाँ पर हम बहुत सा लाइट इंसिडेंट कर दिए तो लाइट तो उतना ही अंदर जाएगा जो इसके और इसके बीच में आएगा, उसी को बोलते हैं अपर्चर ऑफ द मिरर। ठीक है, ये कहलाता है इसका इंट्रोडक्शन। तो ये ध्यान में रखना कि कौन कौन से पॉइंट को क्या कहते हैं। यही सब बेसिक है, ये सब बेसिक आपको फिर ट्वेल्थ क्लास में आप लाइट पढ़ोगे तो फिर कोई आपको बताएगा नहीं और बताने की जरूरत भी नहीं पड़ना चाहिए, तो ये आपको समझना है। ओके, तो क्लियर ये। अब हम देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है क्या, sign convention of spherical mirror. Sign convention of the spherical mirror, that means जब हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं तो उसके लिए जब हम इसके डिस्टेंस पुटअप करते हैं न्यूमेरिकल्स में तो उसको विथ साइन पुट करते हैं। ये एक ऐसा टॉपिक है कि यदि एक स्टूडेंट साइन कन्वेंशन नहीं समझा है तो वह न्यूमेरिकल्स बना ही नहीं सकता। अब यहाँ पर साइन तो मतलब है आपको साइन मतलब प्लस या माइनस, लेकिन कन्वेंशन का क्या मतलब होता है? कन्वेंशन को हम कहते हैं एक ऐसा रूल, एक्चुअल में कन्वेंशन को हिंदी में परिपाटी कहा जाता है, हिंदी में कन्वेंशन को परिपाटी कहा जाता है। और कन्वेंशन का सीधा मतलब होता है ऐसा रूल जिसका कोई रीजन ना हो, मतलब उसका कोई कास ना हो, तो उसको माना गया होता है। अब आप सोचोगे सर बिना रीजन के क्यों मान लिया गया होता है? तो physics में बहुत सी चीज़ों को स्टडी करने के लिए, स्टडी को प्रॉपर, यदि एक, एक कंट्री उसको दूसरे ढंग से पढ़े, दूसरा कंट्री उसको दूसरे ढंग से पढ़े, पहले ऐसा होता था।
तो उस कंडीशन में स्टडी में प्रॉब्लम आता था। तो पूरे दुनिया के साइंटिस्ट मीटिंग करके बोले कि भाई चलो आज के बाद हम एक नियम बना लेंगे कि सब जगह एक तरीके से साइन को लेंगे ताकि हमको स्टडी में और इस तरह से कोई प्रॉब्लम ना आए इंटरनेशनल लेवल पर, उसको कन्वेंशन कहा जाता है। तो साइन कन्वेंशन आपको समझना बहुत जरूरी है। देखो साइन कन्वेंशन होता क्या है, यहाँ पर मैं एक फिगर बना के आपको इसको बहुत अच्छे से बता रहा हूँ, ध्यान से समझना साइन कन्वेंशन होता क्या है। इसीलिए मैं एक एक छोटी छोटी बात को अलग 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 सब हेडिंग के साथ आपको पढ़ा रहा हूँ। सबको एक ही फिगर में समझा दूँ तो टेंथ लेवल का स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज हो जाता है, मुझे पता है। हायर क्लास में एक बार ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन टेंथ क्लास के स्टूडेंट बहुत जल्दी कंफ्यूज हो जाता है, ये क्या है वो क्या है। तो इसको बहुत ध्यान से मैं एक एक को बता रहा हूँ, ध्यान समझना। ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस हो गया। अब यहाँ पर कोई भी एक मिरर हमने बनाया है, सपोज हमने ये बना लिया है, कॉन्वेक्स कॉन्केव मिरर बना लिया है ये। तो साइन कन्वेंशन होता क्या है, पहला तो रूल ये है, फर्स्ट रूल ये है, पोल इसका ये है कि ऑब्जेक्ट हमेशा, ऑब्जेक्ट हमेशा क्या होगा, लेफ्ट साइड में रखा जाता है। The position of object is always left side. और मैं आगे उसको बताऊंगा आपको किस तरह से उसको हम यूज करते हैं। तो साइन कन्वेंशन में सबसे पहले आप देखो क्या बोला मैं कि position of object is always left side. लिख भी देता हूं इसको मैं, position of object, object is always left side. माने आपको ऑब्जेक्ट को लेफ्ट साइड में ही रखना है, लेंस में भी मिरर में भी। तो that means यहां पर क्या करूंगा मैं, ऑब्जेक्ट को यहां रख दूंगा। देखो ये मैंने यहां पर ऑब्जेक्ट को रख दिया, सपोज ऑब्जेक्ट में ये बना दिया येलो कलर से, ये, ये ऑब्जेक्ट है, ओ, ओ फॉर ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट को मैंने लेफ्ट साइड में रखा। अब यहां से जब हम लाइट इंसिडेंट करते हैं, ठीक है, सेकंड रूल ये है, सेकंड रूल इसका ये है कि जितना भी डिस्टेंस मेजर किया जाएगा वो P से डिस्टेंस मेजर किया जाएगा। All distance measured from pole, सभी डिस्टेंस पोल से मेजर किए जाएंगे। मतलब यहां से O से मेजर नहीं कर सकते हम, डिस्टेंस को पोल से ही मेजर करेंगे, चाहे लेफ्ट साइड में करें चाहे राइट साइड में करें। पहला मैंने क्या बताया कि position of object is always left side of the mirror.
Clear? Left side of mirror, यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं, लेफ्ट साइड में ही आप समझ जाना, ऑफ मिरर मैंने लिखा नहीं है। Second is all distance measured from pole, जितना भी डिस्टेंस होगा उसको पोल से मेजर किया जाएगा। ये बहुत ध्यान से समझना, ये नहीं समझे तो आप न्यूमेरिकल बना ही नहीं पाओगे, ध्यान रखना। थर्ड रूल इज, तीसरा रूल क्या कहता है, देखो थर्ड रूल क्या कहता है कि जैसे हम इंसिडेंट रे है, सपोज हमने यहाँ पर एक रे लिया, ये है इंसिडेंट रे, मतलब जो लाइट इंसिडेंट होता है, जो लाइट आता है उसको हम इंसिडेंट रे बोलते हैं, ठीक है। तो इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में, इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में जो डिस्टेंस मेजर किया जाता है उसको पॉजिटिव लेते हैं, ठीक है। Towards incident ray, towards incident ray distance will be positive. Distance ray towards मतलब टुवर्ड्स इंसिडेंट रे मतलब इंसिडेंट रे के तरफ जो डिस्टेंस होगा उसको हम क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। जैसे मान लो मेरे को इंसिडेंट रे के का डिस्टेंस लेना है तो पोल से मैं मेजरमेंट करूंगा तो पोल से इधर जो डायरेक्शन होगा वो पॉजिटिव होगा। मतलब यहाँ पर मैं फिगर में आपको बता दूं, ये वाला जो डिस्टेंस होगा इधर जो जाएगा वह पॉजिटिव होगा, लेकिन कहाँ से, पोल से ना, ऑब्जेक्ट से नहीं। ऐसा कंफ्यूज मत होना कि सर तो इधर बताए थे पॉजिटिव होता है, लेकिन आप पोल से जब उधर जाओगे, मैं सेकंड रूल यहाँ पर लिखता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ फोर्थ रूल को, away opposite, opposite of incident ray distance will be negative. Inward लिख देता हूं, opposite of the incident ray distance will be negative. मतलब यहां फिगर में देखो ये इंसिडेंट रे है और इंसिडेंट रे के जो अपोजिट डायरेक्शन में हम डिस्टेंस लेंगे, मतलब इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन को हमको क्या लेंगे, निगेटिव लेंगे। मतलब इस पोल से मेजरमेंट करेंगे और पोल से जब हम इधर डिस्टेंस लेंगे तो क्या होगा, निगेटिव होगा, और पोल से जब इधर डिस्टेंस लेंगे तो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ठीक है, इसको भी मैं इनवर्ड लिख देता हूं, will be positive, ये पॉजिटिव होगा। क्लियर यहां तक? अब एक इंपॉर्टेंट रूल ये है कि up upward of the Upward of the principal axis and downward of the principal axis. तो प्रिंसिपल एक्सिस के अपवर्ड जो डिस्टेंस लेंगे उसको हम पॉजिटिव लेंगे और प्रिंसिपल एक्सिस के डाउनवर्ड जो लेंगे उसको हम निगेटिव लेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, यदि हमको कोई डिस्टेंस मेजरमेंट करना है और डिस्टेंस को हम क्या किए, यदि प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर मेजरमेंट किए तो उसको हम पॉजिटिव लेंगे और डिस्टेंस को यदि हम क्या करेंगे प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे लेंगे तो उसको निगेटिव लेंगे। तो नेक्स्ट रूल में हम क्या लिख सकते हैं, रूल नंबर फाइव में, रूल नंबर फाइव क्या होगा, upward, upward of principal axis distance will be positive. Principal axis के ऊपर का जो डिस्टेंस होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। And next rule is downward, downward of principal axis, downward of the principal axis distance will be negative. इस तरह से आप देखो ये पूरे साइन कन्वेंशन आपको याद रहना चाहिए। एक बार मैं फिर बताता हूं, ध्यान से सुनना। Position of object is always left side, the position of object is always left side, that means हमारा जो ऑब्जेक्ट होगा उसका पोजीशन हमेशा लेफ्ट साइड में होगा। Second rule is all distance measured from pole, सभी डिस्टेंस को पोल से मेजरमेंट किया जाएगा। Towards incident ray distance will be positive, incident ray के तरफ डिस्टेंस पॉजिटिव होगा। Opposite of the incident ray distance will be negative, opposite incident ray के अपोजिट डिस्टेंस क्या होगा, निगेटिव होगा। To upward of principal axis distance will be positive, principal axis के ऊपर पॉजिटिव होगा। Downward of principal axis distance will be negative. यदि इतना साइन कन्वेंशन आपको याद है और आप समझ भी गए हो, याद मतलब उसको रट्टा नहीं मारना है, समझना है, तो आपको फिर न्यूमेरिकल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो यह है हमारा साइन कन्वेंशन, ठीक है, इसको आप बहुत अच्छे से रीड कर लेना। नेक्स्ट है rules for image formation by spherical mirror. अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इमेज फॉर्मेशन के लिए क्या रूल होता है स्फेरिकल मिरर का। तो स्फेरिकल मिरर के लिए जो रूल्स होते हैं वो इस तरह से हम एक फिगर बना के समझ सकते हैं। और यहाँ पर ध्यान में रखना कि ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये रूल्स दोनों के लिए, कॉन्वेक्स के लिए भी और कॉन्केव के लिए भी, दोनों के लिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, ये ध्यान से समझना दो तरह के मिरर के लिए।
यहाँ पर मैं एक कॉनकेव बनाया हुआ हूँ और यहाँ पर हम बना रहे हैं कॉन्वेक्स। दो मिरर हम बना रहे हैं यहाँ पर, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है और यहाँ पर ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, इस तरह से। अब इमेज फॉर्मेशन को आपको समझना है कि ये इमेज बनाता कैसे है। ये हमने यहाँ पर कॉन्वेक्स, कॉनकेव मिरर लिया और इस साइड में हमने एक कॉन्वेक्स मिरर लिया हुआ है। दोनों के लिए रूल थोड़ा अलग-अलग होता है, इसको आपको समझना है। तो rules for image formation by spherical mirror, concave में क्या होता है, सबसे मैंने पहले लेफ्ट साइड में लिखा हुआ है कॉनकेव और इधर हम बना रहे हैं किसके लिए, कॉन्वेक्स के लिए। ये कॉन्वेक्स के लिए बना रहे हैं और ये किसके लिए, कॉनकेव के लिए। तो पहला रूल क्या कहता है कि जो लाइट इंसिडेंट रे, जो इंसिडेंट रे है, जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट होता है, ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, वो आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से होके जाता है। आफ्टर रिफ्लेक्शन वो फोकस से होके जाता है। ये फर्स्ट रूल है। फर्स्ट रूल क्या बनाया मैं ध्यान से सुनो। जो लाइट प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट होता है वो आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से होके जाता है। ये फोकस से होके रिफ्लेक्ट हो गया। ये फर्स्ट रूल है। इसका पहले समझ लें फिर उसका समझेंगे। सेकंड रूल इज, सपोज किसी लाइट को हमने, सपोज किसी लाइट को हमने फोकस से इंसिडेंट कराया तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वह प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाता है, ठीक उल्टा उसका, उसका ठीक उल्टा। ये सेकंड रूल, सेकंड नंबर का रूल कि जो क्या होता है फोकस से इंसिडेंट होता है, ये फोकस से होके गया, वो मिरर से रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाता है। आपको जब तक ये इमेज फॉर्मेशन का रूल याद नहीं रहेगा आप एक भी फिगर, फिगर नहीं बना पाओगे, ये ध्यान में रखना। एक भी फिगर आपसे नहीं बनेगा ये को जब तक नहीं जानोगे। तो फर्स्ट जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगा वो फोकस से होके चला जाएगा। सेकंड जो फोकस से होके जाएगा वो आफ्टर रिफ्लेक्शन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा। And third rule is, third rule क्या कहता है देखो, थर्ड रूल में जो लाइट सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके जाता है वह लाइट सेम डायरेक्शन में रिटर्न हो जाता है। यह है सेंटर ऑफ कर्वेचर, और जो लाइट सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके जाता है वह सेम डायरेक्शन में रिटर्न हो जाता है, उसी डायरेक्शन में रिटर्न हो जाता है। क्यों? क्यों क्यों क्या होता है, अपने सरफेस पर परपेंडिकुलर होता है, क्योंकि वो रेडियस होता है, and radius is always perpendicular on circumference of the circle. That means the ray which is passes through centre of curvature is always perpendicular on the surface, then after reflection it will be come back into same, same direction.
मैंने आपको प्लेन मिरर में पढ़ाते समय बताया था कि जो लाइट परपेंडिकुलर इंसिडेंट होता है वह लाइट रिफ्लेक्शन के बाद सेम डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाता है, इसलिए क्या है वो सेम डायरेक्शन में वापस चला जाता है। क्लियर? तो ये इसका थर्ड रूल है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये कॉन्वे-, कॉन्केव के लिए। कॉन्वेक्स में थोड़ा सा इसका रूल थोड़ा चेंज होता है, रूल तो वही है लेकिन किस तरह से होता है थोड़ा ध्यान से समझना। ये सपोज मैंने एक रे इंसिडेंट किया प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, तो जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट होता है एक्चुअल में वो लाइट जैसे फोकस से गया तो भी फोकस से ही जाता है, लेकिन चूंकि वहीं से रिफ्लेक्ट हो जाता है तो फोकस से आता हुआ लगता है वो, उसका सिचुएशन ऐसा होता है, ये ऐसा ऐसा लगता है कि वो फोकस से होके, फोकस से होके रिफ्लेक्ट हो रहा है। ये ध्यान से समझना, ये थोड़ा डिफिकल्ट है उससे। जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आता है, जो लाइट प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आता है वो रिफ्लेक्शन के बाद इस डायरेक्शन में जाता है कि लगता है कि वो फोकस से होके आ रहा है, फोकस से होके आता नहीं है, फोकस से होके आता हुआ लगता है। मैंने आपको बताया था इमेज के टाइप्स, रियल इमेज और वर्चुअल इमेज। तो वर्चुअल इमेज में क्या होता है, लाइट रेज रियल में इंटरसेप्ट नहीं करते, वो इंटरसेप्ट करते हुए लगते हैं, लेकिन रियल इमेज में क्या होता है, वो रियल में इंटरसेप्ट करते हैं। तभी आपको इमेज फॉर्मेशन में और मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा, ऐसा हो जाता है। सेकंड क्या है, जो फोकस के तरफ होके आता है, जो मैंने यहाँ पर येलो कलर से बनाया है, यहाँ भी मैं इसको येलो कलर ही सेलेक्ट करता हूँ। तो जो लाइट फोकस के तरफ आता है, मान लो ये फोकस के डायरेक्शन में आ रहा है, यहाँ तक हम लेके नहीं जाएंगे इसको, ये जो फोकस के तरफ आता है और रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पहला रिफ्लेक्ट हो जाता है, क्योंकि वो फोकस की तरफ आ रहा था, फोकस की तरफ वो आ रहा था, फोकस में गया नहीं, वो बेचारा फोकस की तरफ आना चाह रहा था, लेकिन रास्ते में रिफ्लेक्ट हो गया। तो रास्ते में रिफ्लेक्ट होकर क्या होगा, देखो जो रे क्या होता है फोकस के तरफ इंसिडेंट होता है और रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाता है। ये ध्यान से समझो एक एक रूल को। यदि आप ये सब बेस क्लियर कर लिए तो physics आज आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और बिल्कुल टाइम पास हो जाएगा, बहुत आसान लगेगा। ये बेसिक ही क्लियर होना चाहिए। physics में प्रॉब्लम का सबसे बड़ा रीजन है कि हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहते, और वही नाइन्थ टेंथ में क्लियर होना चाहिए। उसके बाद इलेवन ट्वेल्थ में इंजॉय करता है स्टूडेंट सब्जेक्ट को, और जो स्टूडेंट अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करके नहीं आता वो इलेवन ट्वेल्थ उसको बर्डन लगने लगता है। पहले दिन के क्लास से ही लगता है अरे बाप रे अभी तो बर्डन ढोना है, इसको बोझा ढोना है। थर्ड देखो, यहाँ पर मैंने थर्ड रूल, ये थर्ड रूल है जो ग्रीन कलर से मैंने बनाया है, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ आता है, यहाँ भी उसको मैं ग्रीन कलर से ही बना देता हूँ ताकि आपको पता रहे दोनों में हमने इस तरह से लिया है। ये सपोज सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ कोई लाइट आ रहा है, ये इधर होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर, इसका आगे को मैं डॉटेड कर दूं, क्योंकि मिरर को हम पार नहीं कर सकते ना, मिरर के आर पार नहीं जा सकते। तो जो लाइट इस तरह से सेंटर ऑफ कर्वेचर के तरफ इंसिडेंट होता है वह सेम डायरेक्शन से रिफ्लेक्ट हो जाता है। ये थर्ड नंबर रूल है। तो ये तीनों रूल को आपको तीनों के लिए याद रखना है, कॉनकेव के लिए और कॉन्वेक्स के लिए। एक बार रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। प्रिंसिपल एक्सिस से आने वाला रे रिफ्लेक्शन के बाद फोकस से होके चला जाता है। जो फोकस से होके आता है वो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होके चला जाता है, और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से आता है वो रिफ्लेक्शन के बाद सेम डायरेक्शन में रिटर्न हो जाता है। ये है rules for image formation by spherical mirror. Spherical mirror के इस तरह से इमेज फॉर्मेशन होता है। ओके, तो मैं समझता हूँ आपको ये रूल्स अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप वीडियो को पॉज करके या स्लो करके या अगेन एंड अगेन उसको रिपीट करके, एक मेरा पर्सनल सजेशन है आपको कि ये चित्र आप बना के देखो। आप कोई मूवी नहीं देख रहे हो कि आराम से मेरे वीडियो को देखो और उसको एंजॉय करो। ना आप कोई मूवी देख रहे हो, ना मैं यहाँ पर मूवी का कोई एक्टर हूँ, मैं मूवी का कोई हीरो नहीं हूँ कि बस आप लेटे लेटे आराम से मेरे फिल्म को देखते रहो। ये physics का क्लास है, आपको इसको समझने के बाद पेन, पेंसिल, पेपर, स्केल लेके इस पर वर्क करना है। आई बात समझ में? तो इस तरह से आपको उस पर वर्क करना है। ऐसा नहीं कि मैं देखा है, देखा है मैंने, मेरा एक्सपीरियंस है कि बहुत से बच्चे यूट्यूब पर physics पढ़ रहे हैं, आराम से बैठे बैठे मेरे लेक्चर को सुन रहे हैं, मज़ा आ रहा है उसको देखने में, समझने में। तो मेरा देखने में तो आपको मज़ा आएगा कि अरे यार अच्छा अच्छा पढ़ा रहे हैं, लेकिन जब आप पेंसिल लेके बैठोगे तो सीधा लाइन ड्रा नहीं होगा, तब तो मुश्किल होगा। इसलिए सब आप बना के देखना। ओके, चलिए अब हम देखते हैं image formation by concave mirror. अब हम स्पेशली दोनों अलग-अलग मिरर के लिए इमेज फॉर्मेशन का स्टडी करते हैं। ये मैंने आपको कंप्लीट यहाँ पर एक चार्ट दिया हुआ है। ये चार्ट आपको सबसे पहले लर्न करना है। इसके बाद जब चार्ट लर्न हो जाए तो चार्ट लर्न करने के बाद हमको क्या करना है, जो जो हम यहाँ पर देखे हैं समझे हैं उसके बेस पर हमको डायग्राम ड्रा करना है। ओके, चलिए तो सबसे पहले ये अब इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है कह सकते हो, क्योंकि जितना कुछ हमने अभी पढ़ा वो सबका समरी यही है कि यही चीज़ को समझने के लिए हम अभी तक सब चीज़ पढ़ रहे थे। तो देखो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट कहाँ हो, यदि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी में हो, यदि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी में हो, इन्फिनिटी में उसको रखा गया है ऑब्जेक्ट को, तो उसका इमेज बनता है फोकस पर, पोजीशन ऑफ इमेज फोकस पर बनता है, और साइज ऑफ इमेज, उसका जो साइज होता है वो हाईली रिड्यूस्ड होता है, मतलब बहुत छोटा होता है, या सीधा हम कह सकते हैं पॉइंट होता है। इसका जो इमेज होता है साइज वो पॉइंट होता है। हाईली रिड्यूस्ड मतलब इतना छोटा हो जाता है just like a point, point ही होता है वो। Okay, and its nature is real and virtual. चूंकि लाइट रेज यहाँ पर <laughs> real and inverted, sorry virtual नहीं, रियल एंड इन्वर्टेड। जो इमेज रियल होगा वह ऑलवेज इन्वर्टेड होगा। मैंने आपको समझाया था कि जो रियल इमेज होता है वह हमेशा इन्वर्टेड भी होता है, या जो इन्वर्टेड होता है वही रियल होता है। तो ये इमेज क्या होता है, रियल और इन्वर्टेड होता है। And second position is beyond C. Beyond C तो इसका जो पोजीशन है वो बिटवीन सी एंड एफ, इसका जो पोजीशन है सी और एफ के बीच में बनता है। और क्या होता है, डिमिनिश्ड, मतलब क्या होता है, ऑब्जेक्ट से छोटा होता है। पॉइंट से तो बड़ा हो जाता है बट ऑब्जेक्ट से छोटा होता है, ये ध्यान रखना। और ये क्या होता है, रियल एंड इन्वर्टेड, ये भी रियल एंड इन्वर्टेड होता है। एट सी, जब सी में होता है, सी मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर पर होता है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर में होता है तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर बनता है। इमेज भी अभी सब मैं ड्रा करके बताऊंगा आपको, ऐसा नहीं कि केवल आपको चार्ट प्रोवाइड करा रहा हूं, अभी मैं पूरे डायग्राम आपको ड्रा करके बताऊंगा। तो सी पर बनता है और equal to size of object, जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उतना ही बड़ा इमेज बनता है, जितना बड़ा ऑब्जेक्ट उतना ही बड़ा इमेज बनता है। और ये है रियल एंड इन्वर्टेड, वो तो हमेशा लास्ट को छोड़ के सब में रियल एंड इन्वर्टेड बनेगा। Next is between C and F, जब वो सी और एफ के बीच में हो, जब वो सी और एफ के बीच में हो तो वो बनता है बियॉन्ड सी, सी के बाहर बनता है, इन लार्ज मतलब वो बहुत बड़ा बनता है, बड़ा बन जाता है। अब वो ऑब्जेक्ट से बड़ा है, देखो कंटिन्यूअस उसका साइज इंप्रूव हो रहा है, कंटिन्यूअस उसका साइज बड़ा होते जा रहा है। ओके, और ये क्या होता है, रियल एंड इन्वर्टेड होता है। अभी मैंने आपको बताया कि सभी पोजीशन में क्या होते हैं, इमेज रियल होते हैं। Next is at focus. Focus पर क्या होता है, तो फोकस में होता है तो इन्फिनिटी में चला जाता है और वो हाईली इनलार्ज हो जाता है और रियल एंड इन्वर्टेड होता है। और ये जो सिक्स पोजीशन है ये सबसे अलग है, सिक्स पोजीशन सबसे अलग है, बिटवीन फोकस एंड पोल। जब ऑब्जेक्ट क्या हो, फोकस और पोल के बीच में हो, जब ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में हो तो उस कंडीशन में क्या होता है, बिहाइंड द मिरर। अब देखो गड़बड़ हो गया, इतने देर तक वो मिरर के सामने बन रहा था, अब वो मिरर के पीछे बनने लगता है, जैसे प्लेन मिरर में होता था। तो सिक्स पोजीशन सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। अब वो क्या हो जाता है, बिहाइंड मिरर हो जाता है और इनलार्ज मतलब ये बहुत बड़ा होता है, और वर्चुअल एंड इरेक्ट, और तब यह वर्चुअल भी होता है और इरेक्ट होता है। ये सब के सब रियल हैं। सेवंथ नंबर वर्चुअल है और इरेक्ट, इरेक्ट मतलब क्या होता है, सीधा, इरेक्ट को हिंदी में हम क्या बोलेंगे? सीधा। इरेक्ट का मतलब सीधा होता है, आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया था। ये चार्ट आपको सबसे पहले प्रिपेयर करना है और इस चार्ट को प्रिपेयर करने के बाद फिर अपने को वन बाय वन एक एक फिगर हमको बनाना है। और ये किसके लिए है? ये कॉन्केव मिरर के लिए है। आप ध्यान रखना, यहाँ जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये ओनली फॉर कॉन्केव मिरर है, कॉन्वेक्स के लिए अलग से पढ़ेंगे। Image formation by concave mirror, ठीक है। तो चलिए, तो एक एक करके हम क्या है इसके फिगर को ड्रा करते हैं फटाफट, फिर ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बनाएंगे किसके लिए भाई? सबसे पहले अपन बनाएंगे एट कहाँ? इन्फिनिटी। सिंबॉलिक लिख रहा हूं मैं, एट इन्फिनिटी। एक स्लाइड पर केवल एक फिगर बना के मैं आपको बताते जा रहा हूं, थोड़ा स्पीडली समझना क्योंकि सारी बातें मैं आपको इसके पहले समझा चुका। ओके, सब बात समझा चुका ना भाई इसके पहले मैं, इसलिए आप बहुत तेजी समझ जाओगे आप लोग, क्योंकि सब चीज़ मैंने आपको बता दिया है, इसलिए आप बहुत तेजी समझ जाओगे। नहीं बताया होता तो निश्चित रूप से थोड़ा टाइम लगता है। ये प्रिंसिपल एक्सिस है, हम कॉन्केव मिरर बना रहे हैं। पॉलिश को थोड़ा दूसरे कलर से कर देता हूं ताकि हम्म, ज़्यादा ही मोटा हो गया। ये इसका पॉलिश सरफेस है, ये इसका पॉलिश सरफेस है। अब जो लाइट इन्फिनिटी से आएगा, ऑब्जेक्ट कहाँ है? इन्फिनिटी में है, तो जब लाइट इन्फिनिटी से आएगा भाई तो क्या करेगा? कलर को थोड़ा सा दूसरा लेना था, खरो नेक्स्ट टाइम ले लूँगा। जो लाइट इन्फिनिटी से आएगा, ये, ये लाइट रेस इन्फिनिटी से आ रहे हैं, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो कहाँ पर आके मिलेंगे? आफ्टर रिफ्लेक्शन वो फोकस पर आके मिलेंगे। इस तरह से ये पहला फिगर बहुत आसान है। तो इस तरह से यहाँ पर बनेगा इमेज। ये लाइट इन्फिनिटी से आया, फोकस में गया, इन्फिनिटी से आके फोकस में गया, तो पॉइंट ऑब्जेक्ट बन गया। ये हो गया इमेज। तो पहला वाला तो बहुत आसान है, फर्स्ट तो कोई भी ऐसी बना लेता है, ठीक है। तो फर्स्ट में हमने क्या पढ़ा था कि जब इन्फिनिटी में होता है तो फोकस में बनता है, पॉइंट बनता है, देखो पॉइंट साइज का इमेज बना है, और रियल में इंटरसेक्ट कर रहा है तो रियल बना है, तो उसमें कुछ नहीं है। सेकंड है बियॉन्ड सी, सी के बाहर, बियॉन्ड सी, सी के बाहर में किस तरह से फिगर बनेगा। यहाँ मिरर के कलर को चेंज कर रहा हूं मैं, आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना फिगर बना, बनाने के लिए, अदरवाइज मैं देखा हूं कि बहुत से स्टूडेंट कर्व ही नहीं बना पाते, फिर कर्व ही नहीं बना पाते और बड़ी परेशानी होती है फिर। यह सब प्रैक्टिस का मैटर है। ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये मिरर है हमारा। अब हमने क्या किया, इसमें ऑब्जेक्ट को बनाया, तो अब हमको ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा यहाँ पर। ये हमने एक ऑब्जेक्ट बना दिया, ये सपोज ऑब्जेक्ट है हमारा, ये सी से बाहर है, तो पहले से कोई पोजीशन मत लिखो, पहले से पोजीशन मत करो। और यहाँ से एक लाइट में प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट किया, उसको ऐसे ही रहने दिया। दूसरे को मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेके गया, यहाँ पर इंसिडेंट कराया, तो जो फोक ये गया वो फोकस से होके जाएगा इस तरह से। अब सिचुएशन को आप ध्यान से समझना, जो लाइट मैं प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट की अभी रूल बताया हूँ वो कहाँ से होके जाएगा, वो फोकस से होके जाएगा। देखो ये फोकस से होके गया, और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके जाएगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर से, वह उसी डायरेक्शन में रिटर्न आ जाएगा। तो ये वाला रे और ये रिटर्न रे दोनों एक दूसरे को यहाँ पर इंटरसेप्ट करते हैं, तो यहाँ पर उसका बन जाएगा इमेज। इस तरह से ये जो ब्लू कलर से बना रहा हूँ वह इमेज है। तो यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर जो मैंने बनाया है वो ऑब्जेक्ट है, और ये जो बनाया है यह क्या है, इमेज है, ये इसका इमेज है। इस तरह से देखो सिचुएशन क्या क्या है। ऑब्जेक्ट का पोजीशन बियॉन्ड सी है, ऑब्जेक्ट का पोजीशन क्या है, बियॉन्ड सी है। Between C and F, image कहाँ बना है देखो, इमेज बना है between C and F, between C and F. देखते जाना पोजीशन को, जो जो हम वहां पर पढ़े हैं वो सब यहाँ पर होना चाहिए, उसको दोबारा मैं नहीं लिख रहा हूँ। यहाँ पर आप चार्ट बना के साइड में लिखोगे नोट्स में, position of object beyond C, position of image between C and F. Size देखो, इसका जो साइज है वह क्या है, ये ऑब्जेक्ट से छोटा है, ऑब्जेक्ट से छोटा है और रियल में इंटरसेप्ट कर रहे हैं इसलिए रियल इमेज है। चूंकि वो रियल में इंटरसेप्ट कर रहे हैं तो इमेज क्या है, रियल है। ओके, तो ये है क्या बियॉन्ड सी के लिए कंडीशन। साइड में आप उसको पूरा एक्सप्लेनेशन करके लिखोगे, पूरा एक्सप्लेन करके लिखोगे। ओके, चलिए नेक्स्ट हम देखें अब अगला जो हमारा है वो एट सी, थर्ड है सी पर। अब हमने उसको ले आया सेंटर ऑफ कर्वेचर पर। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पर किस तरह से बनेगा देखो, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर किस तरह से बनेगा, प्रिंसिपल एक्सिस बना लें पहले, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, मिरर, ये हमारा मिरर। अब सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रखा है, उसको अभी दिखाने की जरूरत नहीं है। ये हम सपोज ऑब्जेक्ट बना दिए, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर पर बना हुआ है। हमको मालूम है कि इमेज उस समय वही बनता है, तो पहले समय इमेज बना दिया उतना ही बड़ा, क्योंकि चार्ट हमको याद है। अब ये बना कैसे है, ये दो मिनट में सब प्रैक्टिस का मैटर है, प्रैक्टिस आप अच्छे से करोगे बनेगा। ये गया और इसको फिर हम फोकस लेके गए तो यहाँ से चला गया, ये इसके फोकस होके चला गया। दूसरा रे सपोज हमने इसके फोकस से, दूसरे को भी हमने फोकस से किया तो फोकस होके जाना वाले क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाता है। ये हो गया सपोज इस तरह से। थोड़ा सा मैंने वहाँ पर तिरछा कर दिया, सीधे ही कर देता हूँ। चलो ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया। चलो आप ध्यान देना कैसे बने हैं। ये ऑब्जेक्ट है, ये सपोज ए बी एक ऑब्जेक्ट है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो रह गया रिफ्लेक्शन के बाद वो कहाँ से होके चला गया, ये यहाँ पर मैंने लिखा फोकस पॉइंट, तो फोकस पॉइंट से होके चला गया। दूसरा रे को हमने फोकस से इंसिडेंट किए तो फोकस से इंसिडेंट होने वाला भी रूल में पढ़ाया था, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चला जाता है, दोनों एक दूसरे को इंटरसेप्ट करते हैं तो यहाँ पर क्या बन गया इसका इमेज। इस तरह से यह इसका इमेज बन जाएगा। ये, ये suppose A dash B dash इसका इमेज बनेगा। अब देखो ये क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है। ये पॉइंट क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो अभी मैं बताया था आपको, देखो चार्ट में, चार्ट को आप ध्यान से देखना, एक बार मैं रिपीट करता हूँ, चार्ट को देखो। जब वो सी पर होता है तो उसका इमेज भी सी पर बनता है, equal to size of object real and inverted. देखो हुआ है ऐसी, सी पर ही बना है, जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उतना बड़ा बना है, और रियल बना है और इन्वर्टेड बना है, इन्वर्टेड मतलब उल्टा बना हुआ है। इस प्रकार से आपको फिगर को बनाना है, ठीक है। तो फिगर बनाने का आपको प्रैक्टिस प्रॉपर करना है। ये हो गया एट सी। अब हम देखते हैं between C and F, fourth is C and F. Between C and F अब हमारा जो पोजीशन है ऑब्जेक्ट का वह सी और एफ के बीच में होगा। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होते जाएगा फिगर, सबको बनाने का टेक्निक है, वो टेक्निक थोड़ा सा समझते जाना आप, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है टेक्निक को समझना। जिस तरीके से मैं ड्रा कर रहा हूँ उस तरीके से आपको वीडियो देखने के बाद पेंसिल स्केल लेके बैठ जाना है और तुरंत इसको बनाना है। मैं बार-बार बोल रहा हूँ, खाली लेक्चर सुनने से कुछ नहीं होगा। ये पोल है। अब हम यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, ठीक है। कहीं भी हमने एक ऑब्जेक्ट बना लिया सी और एफ के बीच में, बाद में उसका नाम वाम तो बाद में रंग दे। ये हम सी और एफ के बीच में एक ऑब्जेक्ट बना लिए, सी और एफ के बीच में ऑब्जेक्ट बना लिया यहाँ से इस तरह से। तो एक लाइट हम इसे इंसिडेंट कर लेते हैं प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। ये हमने प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो फोकस से जाएगा, अभी हम उसको लेके नहीं जा रहे हैं। दूसरा लाइट यहाँ पर ध्यान रखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये वाला लाइट रे, ये जो क्या होता है, ये फिगर थोड़ा सा कठिन है, इसके लिए बहुत प्रैक्टिस चाहिए। ये जो ऑब्जेक्ट है अपने पास, यहाँ से जो लाइट इंसिडेंट होगा, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर के डायरेक्शन में, तो चूंकि ये सेंटर ऑफ कर्वेचर के डायरेक्शन में है तो सेम डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाता है और ये लाइट इधर चला आता है, ये इस तरह से, ये ऐसे चला गया।
अब दूसरा लाइट जो हम यहाँ पर क्या है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट किए हैं, तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट करने वाला लाइट क्या होता है, रिफ्लेक्शन के बाद वो कहाँ से जाएगा, फोकस से जाएगा। तो इस तरह से यहाँ से देखो, इसको और दूर लेके जाना पड़ेगा मेरे को फोकस, क्योंकि सी और एफ के बीच में मेरे को ऑब्जेक्ट को रखना है, सी और एफ के बीच में ऐसा। इसके लिए थोड़ा आपको कॉपी में स्पेस बनाना पड़ेगा और स्पेस के साथ साथ आपको इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि ताकि प्रॉपर आपको इंटरसेप्ट करे वो। यहाँ पर देखो ऐसा होगा। तो ये फिगर बहुत बड़ा बनता है, थोड़ा टेक्निक से बनाना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपको नोटबुक में जगह ही नहीं मिलेगा जहाँ पर आप उसको इंटरसेप्ट करा सको। कुल मिला के प्रैक्टिस का मैटर है ये। ये तो इमेज यहाँ पर ये बना हुआ है, देखो इमेज यहाँ पर जो बना है ये इमेज है उसका। ये थोड़ा ध्यान से समझो इमेज कैसे बना है, एक बार मैं और एक्सप्लेन करता हूँ, सुनो ध्यान से। सबसे पहले हम जो लाइट इंसिडेंट किया ऑब्जेक्ट से, ये ऑब्जेक्ट है जो कि ये सी है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है, और यह एफ है। तो देखो ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच में है, ये सी है और एफ है, इसके बीच में ऑब्जेक्ट है। अब जब जो क्या गया सेंटर ऑफ कर्वेचर के डायरेक्शन में गया वो सीधा रिटर्न आ गया, जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गया और रिफ्लेक्शन के बाद फोकस से होके गया, और ये दोनों एक दूसरे को यहाँ पर इंटरसेप्ट करते हैं। तो मान लो यहाँ पर ए बी ऑब्जेक्ट था, तो ये इमेज बना ए डैश बी डैश, और कहाँ बना है, ये क्या बना है, सी से बाहर, सी और इन्फिनिटी के बीच में बना हुआ है। देखो यह इमेज सी और इन्फिनिटी के बीच में बना हुआ है। तो इसकी प्रॉपर्टी को देखो, सी और एफ के बीच में जब ऑब्जेक्ट होता है तो इमेज सी के बाहर बनता है, ऑब्जेक्ट से बड़ा बनता है, रियल और इन्वर्टेड बनता है। ये हमारे चार्ट में है कि नहीं देखो, ये between C and F, beyond C, C के बाहर इन लार्ज बड़ा बना है, रियल एंड इन्वर्टेड बना है। तो ये फोर नंबर का है और फोर नंबर का ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको फोर नंबर का ये आपको प्रैक्टिस करना है। फोर नंबर का इमेज इस तरह से बनेगा। तो चार्ट में जो हमने लिखा है उसी के अकॉर्डिंग ये फिगर बनते जा रहे हैं। ओके, अब हम देखते हैं नेक्स्ट फिफ्थ नंबर का, वो क्या है, एट एफ। फिफ्थ नंबर में अब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ चले आया, फोकस में चले आया। बार बार मैं आपको बोल रहा हूं कि इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना। मेरा बहुत लॉन्ग एक्सपीरियंस है, मुझे मालूम है कि स्टूडेंट जब तक इसमें वर्क नहीं करेगा कोई काम का नहीं है। मेरा सुन के बन जाता तब तो बात ही क्या था, यदि मेरा सुनने से बन जाता तो फिर तो कोई बात ही नहीं थी ना, वो पॉसिबल नहीं है। क्लियर, वो पॉसिबल नहीं है। चलो देखो अब हम देखते हैं यहाँ पर ये बड़ा सा फिगर बना रहा हूं ताकि आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकें अपन। ये मिरर है, ये सब आपको ट्वेल्थ क्लास में भी काम आएगा, ध्यान रखना। अब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ फोकस पर है, अब हमने अपने ऑब्जेक्ट को चलो फोकस में बना दिया, ये फोकस में है। जब ये ऑब्जेक्ट फोकस में होगा तो एक लाइट रे को तो हम उसी प्रकार से इंसिडेंट करेंगे जैसा मैंने अभी आपको बताया था। क्या ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल और होके जाएगा कहाँ से, फोकस से, फोकस में ही खड़ा है तो फोकस होके जाएगा ये इस तरह से। दूसरे लाइट रे को हम क्या करेंगे, इस तरह से देखो, ये ऐसा इस तरह से होगा। तो हो क्या रहा है यहाँ पर, सिचुएशन को देखो, जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गया वो रिफ्लेक्ट होके फोकस से, क्योंकि ऑब्जेक्ट ऑलरेडी फोकस पर ही खड़ा है, चला गया, ये चला गया। दूसरा ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है, तो जो लाइट को हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर के डायरेक्शन में इंसिडेंट कराया और रिफ्लेक्शन के बाद सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके चला जाएगा। अब देखो दोनों रेज इस तरह से आगे एक दूसरे के पास आ रहे हैं, तो ये कहीं आगे जाके इन्फिनिटी में मिलेंगे। ऐसा माना जाता है कि आगे जाके वो कहीं पर इन्फिनिटी में मिलेंगे, मतलब दोनों रेज रिफ्लेक्ट होने के बाद आगे कहीं पर भी जाके मिलेंगे इन्फिनिटी में। इसलिए देखो यहाँ पर चार्ट में at focus at infinity, image infinity में बनेगा, हाईली इनलार्ज, बहुत बड़ा बनेगा। जब इन्फिनिटी में जाके इंटरसेक्ट करेगा तो बहुत बड़ा हो जाएगा वो। और रियल एंड इन्वर्टेड, वह रियल बनेगा और इन्वर्टेड बनेगा। तो ये इसका फिफ्थ पोजीशन है। अब सिक्स्थ पोजीशन देखो, between focus and pole behind the mirror, सबसे इंपॉर्टेंट ये सिक्स ही है। एक्चुअल में कभी भी बोर्ड एग्जाम में जब आता है तो ये सिक्स वाला ही सबसे ज़्यादा आता है। तो सिक्स को बहुत ध्यान से समझना है और मेरे टेक्निक को आपको पकड़ना है कि किस तरह से मैंने उस फिगर को बनाया। एक्चुअल में मेरे वर्किंग प्रोसेस को आप समझो कि मैं कैसे बना रहा हूँ। ये मैं एक मिरर बना लिया, यहाँ पर देखो ये हमने एक मिरर बनाया। इसके प्रिंसिपल एक्सिस को चूंकि उस साइड भी हमको बनाना है तो हम उस साइड दूर तक बना देते हैं, क्योंकि बिहाइंड मिरर अपने को बनाना है अभी इसको। अब यहाँ पर देखो ऑब्जेक्ट को हम इसके ठीक सामने में रख देते हैं। ऑब्जेक्ट जब हम इसके सामने में रखेंगे, सपोज हमने ये ऑब्जेक्ट को बहुत पास में रख दिया इसका इस तरह से, ये ऑब्जेक्ट है। अब ये फोकस और पोल के बीच में है, ये पोजीशन को यहाँ पर लिख नहीं पाया मैं, between focus and pole, between focus and pole, ये फोकस और पोल के बीच में है। तो यहाँ पर ये पोल है और ये क्या है, फोकस इसके बाहर है। तो सबसे पहले हम क्या करें, इसमें एक लाइट रे इंसिडेंट करें जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल करें। प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल तो हमको ऑलवेज करना है, हमेशा करना है। प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल करेंगे इस तरह से तो वो क्या होगा, फोकस से होके चला जाएगा, ऐसा ये फोकस होके चला गया। और दूसरा रे क्या है, देखो इसको हम इसी टाइम में, सेम टाइम में इसको आगे बढ़ा दो, सेम टाइम में बिना इसको आप बिना स्केल हट, हटाए इसको आगे बढ़ा देना, ऐसा डॉटेड लाइन से पीछे बढ़ा देना, क्लियर। इसके बाद दूसरा जो रे है उसको इस तरह से आप यूज करो कि देखो यहाँ से ये सेंटर ऑफ कर्वेचर को टच करिए, तरीका है बनाने का। देखो मेरी प्रैक्टिस है इसलिए मैं एक बार में समझ जाता हूं कि मेरे को कहां से क्या लेके जाना है, और आप लोग को उसके लिए प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बस इतना ही अंतर है ऐसा, क्लियर। तो होगा क्या, ध्यान से सुनना, यहाँ पर क्या होने वाला है, क्या हुआ यहाँ पर, ये जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गया वह रिफ्लेक्शन के बाद फोकस से होके चला गया। ये फोकस है, देखो ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में है, और जिस रे को हमने क्या किया, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, सेंटर ऑफ कर्वेचर के डायरेक्शन में भेजा, वो उसी डायरेक्शन में वापस आ गया। अब ये दोनों वापस आ गए, ये दोनों रे वापस आ गए, और देखो दोनों रे आपस में इधर फैलते जा रहे हैं। तो जब टू रेज आगे इस तरह से फैलते हुए जाएंगे तो आगे फैलते हुए रे तो इंटरसेक्ट एक दूसरे को करेंगे नहीं, क्योंकि आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो जब हम देखें कि आगे जाके वो तो काटेंगे नहीं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, तो हम उसको पीछे बढ़ाएं, तो पीछे बढ़ाने पर यहाँ पर उसका इमेज बनता है, और ये उसका ये बनता है इसका वर्चुअल इमेज ये। तो ये इमेज है, यहाँ पर आप देखो ये उसका ऑब्जेक्ट था और ये इसका इमेज है। अब इसकी आप प्रॉपर्टी को टेली करो चार्ट से, किधर बना, बिहाइंड मिरर, देखो मिरर को उस पार बना है और इससे बड़ा बना है, देखो वेरी लार्ज बना है, और यह इरेक्ट है, सीधा है, और इरेक्ट है इसलिए क्या है, ये वर्चुअल है। एक्चुअल में एक दूसरे को रियल में इंटरसेक्ट नहीं किया हुआ है, इंटरसेक्ट करता हुआ लगता है, इसलिए क्या है यह, ये इरेक्ट है। तो मैंने आपके पूरे छह पोजीशन को, ये पोजीशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरे सिक्स पोजीशन को मैंने खुद ड्रा करके आपको समझाया। बहुत बार क्या होता है कि हम आ, कहीं इंटरनेट से काप, <laughs> कापी वापी करके लाए और यहाँ आपको बता दिए बिल्कुल जादू की तरह कि ऐसा बन जाता है वैसा बन जाता है, ऐसा नहीं। मैंने प्रैक्टिकली ड्रा करके बताया, कोई इंटरनेट से मैं कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं कर लिया इमेज इसका और आपको दिखाया नहीं। तो खुद करके क्यों बताया? ताकि स्टूडेंट उसके स्टेप्स को समझे कि किसके बाद क्या मुझे ड्रा करना है, कि मेरे टीचर ने कैसे ड्रा किया, सर ने कैसे ड्रा किया, तो वैसे ही मुझे भी करना है। तो ये क्या है, इसका सिक्स पोजीशन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में प्रायः पूछा जाता है, ये सिक्स पोजीशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ओके, तो ये सिक्स पोजीशन कंप्लीट हो गया कॉनकेव के। अब हम देखें कॉन्वेक्स, ये हमारा लास्ट टॉपिक है, इमेज फॉर्मेशन बाय कॉन्वेक्स। इसके बाद कुछ फार्मूले पढ़ेंगे अपन और फिर हमारा रिफ्लेक्शन का ये पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो इसका जब हमको इमेज बनाना होता है तो इसका केवल सिंगल पोजीशन है, वैसे कई बुक में दो पोजीशन दिया दिया रहता है, लेकिन मतलब वही है इसका। तो क्या होता है, front of image a mirror. चलो मैं फिगर से समझाऊं तो आपको समझ में आएगा, इसके कोई अलग अलग पोजीशन के नाम नहीं है, फिर भी मैं दोनों फिगर आपको समझा दूंगा। यहाँ पर ये हमने रिफ्लेक्शन का पार्ट लिया हुआ है, रिफ्लेक्शन का पार्ट, इसके बाद रिफ्रैक्शन हम आपको सेकंड पार्ट में प्रोवाइड कराएंगे। ये हमने बनाया कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये यहाँ पर देखो। अब यहाँ पर सपोज हम लेके आते हैं इसमें पैरेलल लाइट, इसके सामने मैं इन्फिनिटी से लाइट इंसिडेंट कराता हूँ। पहले वाले फिगर में, पहले वाला इजी फिगर ऐसी है, ये इन्फिनिटी से हम लाइट रेज लेके आए तो आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगा, फोकस से होके जाते हुए लगेंगे, ये लगेगा कि फोकस से होके जा रहे हैं ऐसा, लेकिन रिफ्लेक्ट ये यहीं से हो जाएंगे, रिफ्लेक्ट यहीं से हो जाएंगे। तो इसको हमने यहाँ पर डॉटेड लाइन से आगे बढ़ाया हुआ है, समझ लो ये हमने इसको डॉटेड लाइन से आगे बढ़ाया हुआ है, आगे गया नहीं है। तो यहाँ पर पॉइंट ऑब्जेक्ट बन जाता है, पॉइंट इमेज, ये इमेज बन गया इसका पॉइंट, देखो ये, और ये रे इंसिडेंट हुआ, यहीं से रिफ्लेक्ट हो गया, ये इंसिडेंट हुआ इन्फिनिटी से, यहाँ से रिफ्लेक्ट हो गया, और ये फोकस से होते हुए लगेंगे तो फोकस पर बनेगा। मतलब इन्फिनिटी से जो रेज आते हैं उनका इमेज कहाँ पर बनता हुआ लगता है, फोकस पर बनता हुआ लगता है, ठीक है। तो ये हो गया इसका कंडीशन। लेकिन ये तो एक कंडीशन, दूसरे कंडीशन में हम ऑब्जेक्ट लेके बनाते हैं। यहाँ पर तो हमने इन्फिनिटी में रखा, इन्फिनिटी में ऑब्जेक्ट को हम शो नहीं कर सकते, सीधा पैरेलल लाइट ला दिए, आसान है। इसको थोड़ा ध्यान से समझना। अब सपो-, सपोज ऑब्जेक्ट हमारा इसके सामने रखा हुआ है, ये मिरर के सामने रखा हुआ है, तो कैसे बनेगा, बहुत ही ध्यान से समझना। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक रे इंसिडेंट करते हैं। ये हमने रे इंसिडेंट किया प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, और आपको मालूम है ये रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से होकर जाता हुआ लगेगा, फोकस होकर जाता लगेगा। आगे को हम इसका डॉटेड करेंगे, अभी से मैं इसको डॉटेड कर देता हूँ ताकि आपको पता चले कि रेज एक्चुअल में अंदर नहीं गए हैं। ये डॉटेड लाइन शो करता है कि रेज अंदर नहीं गए हैं, बस क्या हुआ है, ये जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट हुआ वो रिफ्लेक्ट हो गया और कहाँ से जाता हुआ लगा, फोकस से जाता हुआ लगा। दूसरा रे यदि हम ले लें जो इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ इंसिडेंट करें, तो ये इसका सपोज सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर है, ये इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, तो जो रे इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जाएगा, यहाँ पर भी मैं इसको डॉटेड कर देता हूँ। ये डॉटेड लाइन करने का मतलब आप समझ गए हो। तो जो रे क्या होता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जाता है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ, वह सेम डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाता है और सेम डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट होके ये बाहर चला जाता है। That means इसका जो डायरेक्शन होगा क्या होगा भाई, ये, ये इधर चला गया। तो ये दोनों रेस क्या हो गए, बाहर चले गए।
ये रिफ्लेक्ट होके, ये रिफ्लेक्ट होके इधर चल दिया, ये रिफ्लेक्ट होके इधर चल दिया, तो दोनों रेस को हमने पीछे बढ़ाया, तो यहाँ पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, तो ये इसका बना हुआ है इमेज, ये तो ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है और ये इसका क्या है, इमेज है। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना कि the image of the, the position of image is always behind mirror, मतलब जो कॉन्वेक्स मिरर होता है उसमें हमेशा क्या होता है, वो मिरर की दूसरी ओर बनता है। दूसरी बात, ऑब्जेक्ट से छोटा बनता है। देखो इतना बड़ा ऑब्जेक्ट है और इतना छोटा इमेज बना, ऐसा बनता है। और क्या होता है, यह इरेक्ट होता है, यह इरेक्ट होता है, इसलिए वर्चुअल, इसलिए वर्चुअल होता है, इरेक्ट और वर्चुअल होता है, ठीक है। और बिहाइंड मिरर होता है, ये सब ध्यान में रखना। तो ये जो हम गाड़ी का, व्हीकल का, बाइक का, कार का, किसी का जो साइड ग्लास अपन यूज करते हैं, पीछे का व्यू देखने के लिए जो हम मिरर यूज करते हैं, वो सब मिरर क्या होता है, यही होता है, कॉन्वेक्स मिरर होता है और इस पोजीशन पर होता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि मिरर के नीचे में, बाइक या कार के मिरर, जनरली बाइक के कार के मिरर के नीचे में लिखा रहता है the image is closer than object they appear, ऐसा लिखा रहता है। मतलब क्या होता है कि वह इमेज ऑब्जेक्ट के कंपेरिजन में क्लोजर है, आप धोखे में मत रहना, ऐसा उसके नीचे कॉशन लिखा होता है ड्राइवर के लिए कि वो उसको समझे कि पीछे जो ऑब्जेक्ट आ रहा है वो क्लोजर है, ठीक है। इस तरह से देखो ऑब्जेक्ट दूर में होता है लेकिन इमेज पास में बन जा रहता है। ऐसा लगता है कि पीछे आने वाली ट्रक बिल्कुल हमारे पास आ चुकी है, लेकिन उतने पास नहीं रहती, वो दूर रहती है, ठीक है। They appear closer than object, object से क्लोजर दिखता है वो। तो ये है और बहुत इंपॉर्टेंट है इमेज फॉर्मेशन का, आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। आपने टेंथ क्लास में दिया ऐसा अच्छा कर लिया तो नो डाउट आप मुझे याद करोगे कि सर ने ठीक बोला था। ट्वेल्थ आपका अपने आप आसान हो जाएगा, क्योंकि ट्वेल्थ में आपको ऑप्टिक्स का बहुत बड़ा पोर्शन पढ़ना है। Okay, now next and last topic is some formula relation between this and this. अगला जो मेरा क्लास इस पर होगा, मैं आपको बता दूं, जो नेक्स्ट क्लास होगा वो तो मेरा रिफ्रैक्शन पर होगा। उसके बाद रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों को कंबाइंड मिला के मैं आपको न्यूमेरिकल्स का एक अलग क्लास प्रोवाइड कराऊंगा, जिसमें ओनली न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम होंगे और वो पूरे न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम हम थोड़ा कॉम्पिटिटिव के बेसिक को लेके, फाउंडेशन आईआईटी जेई नीट को लेके करेंगे, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होगा और उसके लिए आपको ये सब फार्मूले याद रहने चाहिए। तो यहाँ पर एक फार्मूला आपको दिख रहा है F equal to R by two, दूसरा दिख रहा है one upon F equal to one upon U plus one upon F, और तीसरा फार्मूला दिख रहा है ये M equal to size of image upon size of object. ये तीनों फार्मूला आपको याद करना है और ये क्या क्या है ध्यान से सुनो। ये है relation between F and R. F क्या है, फोकल लेंथ, और आर रेडियस ऑफ कर्वेचर। अभी स्टार्टिंग में मैंने आपको इस जब स्फेरिकल मिरर का लेक्चर मैंने स्टार्ट किया तो ये आपको समझाया।
इसके बाद देखो मिरर फार्मूला, यहाँ पर है फोकल लेंथ है, यू डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट है, और ये क्या है वन अपॉन, सॉरी यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो गया है, इसको मैं सुधारता हूँ, और ये एफ होगा, ये सॉरी वी होगा, ये इसको सुधार लो, ये वी होगा, है ना, वो धोखे से टाइप हो गया, ये वी होगा, ये जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। और ये है linear magnification, M equal to size of image upon size of object. Image के साइज और ऑब्जेक्ट के साइज के रेशियो को हम क्या कहते हैं, लीनियर मैग्निफिकेशन कहते हैं, और ये माइनस वी अपान यू होता है, ठीक है। मैं थोड़ा सा यहाँ पर इसका सिंबल को लिख देता हूँ, F focal length, R radius of curvature, हालांकि पीछे मैंने बताया है फिर भी यहाँ पर लिख देता हूँ रेडियस ऑफ कर्वेचर, यू क्या है distance of object, distance of object है, और वी क्या है distance of image, distance of image, ठीक है। बाकी तो यहाँ पर लिखा हुआ है आई और O, size of image, size of object यहाँ पर तो लिखा हुआ है। तो इतने फार्मूला आपको लर्न करना है, ये वाला फार्मूला, ये वाला फार्मूला, ये वाला फार्मूला। तो ये हमारा यहाँ पर रिफ्लेक्शन का जो पोर्शन है, रिफ्लेक्शन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्लास मैं आपको दूंगा रिफ्रैक्शन के लिए, जिसमें हम लेंस पढ़ेंगे, और ये दो क्लास के बाद मैं आपको कंप्लीट दूंगा इसके न्यूमेरिकल्स, NCERT क्वेश्चन के 100% सॉल्यूशन के साथ कुछ एडिशनल क्वेश्चन जो इन फ्यूचर आपको नीट और आईआईटी में काम आएंगे। तो ये लेक्चर आप बहुत ध्यान से सुनो से शुरू से देखो, नोट्स बनाओ, पढ़ो। वैसे इसके नोट्स हमारे application पर भी अवेलेबल है। हमारा जो application है origin द लर्नर्स हब, उसमें आपको फ्री नोट्स प्रोवाइड कराया गया है, उसके लिए आपको कोई फी पेड नहीं करना है, वो सभी बच्चों को हमने फ्री में पेड कराया है, अवेलेबल कराया है। तो आप उस application को गूगल प्ले स्टोर से आप स्टोर कर लो और वहाँ पर जाके आप टेंथ क्लास का नोट्स स्टडी मटेरियल सेक्शन में देखो तो पूरा नोट्स आपको अच्छे से मिलेगा, ठीक है। तो मैं समझता हूँ ये लेक्चर आप बहुत ध्यान से देखे होंगे, सारी चीज़ समझ में आई होगी। कोई डाउट हो तो लेक्चर को रिपीट करो और पूरे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर करो। Okay okay, thank you, thank you so much.